नमस्कार प्यारे कृषि योद्धाओं, मैं सीताराम बाकर, स्वागत है आपका राजस्थान के सबसे बड़े इंस्टीट्यूट Agri Selection Point के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। सभी विद्यार्थी लाइव जुड़ चुके हैं और आज एक अपन नई क्रॉप्स के साथ शुरुआत करेंगे। तो नई क्रॉप्स है आपकी makka की खेती। makka की खेती जितने भी साथी लाइव जुड़े हुए हैं सभी विद्यार्थियों से निवेदन है कि एक बार वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और इस चैनल पर अगर आप नए हो तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे। चलिए दोस्तों बात करेंगे अपन makka की खेती। और मक्का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रॉप है जो कि खाद्यान्न की प्रमुख फसल भी मानी जाती है। तो ध्यान रखना, मक्का से हर बार कृषि पर्यवेक्षक में, मैं बता रहा हूं आपको, 2012 में आप देख लीजिए कि 2012 में इसका वर्गीकरण पूछा गया था। उसके बाद में 2013 में जब पेपर आउट हुआ तब भी इससे एक वेराइटी पूछी गई थी, हाई प्रोटीन जो maize है उसकी वेराइटी पूछी गई थी। उसके बाद में अगर बात करें जो 2013 में फिर वापस एग्जाम लगा था 2015 में, उसमें भी आपको मक्का से एक क्वेश्चन पूछा गया था और 18 में भी मक्का से एक क्वेश्चन पूछा गया था। तो हर कृषि पर्यवेक्षक एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हर बार एक क्वेश्चन इस मक्का से पूछा जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपन मक्का का। पहले बॉटनिकल नेम जानते हैं। तो इसका बॉटनिकल नेम होता है जिया maize. ध्यान रखना जिया maize क्या हो गया, इसका जो बॉटनिकल नेम हो गया। अगर कुल की बात करें तो कुल आप सब जानते हो, कुल होगा इसका ग्रेमिनी या पोएसी। कुल होता है इसका ग्रेमिनी, ग्रेमिनी आ जाए या फिर आ जाए पोएसी, पोएसी, ये हो गया कुल की बात। अगर उत्पत्ति स्थल की बात करें तो उत्पत्ति स्थल इसका अमेरिका माना जाता है और सेंट्रल अमेरिका या फिर आ सकता है मैक्सिको। ध्यान रखना केंद्रीय, केंद्रीय अमेरिका या फिर अपन बोल सकते हैं मैक्सिको, मैक्सिको। तो ये हो गया इसका उत्पत्ति स्थल। अगर गुणसूत्र संख्या की बात करें तो टू एन बराबर बीस क्या माने जाते हैं इसके गुणसूत्र। तो ये थी मक्का के बारे में बेसिक बात। और अब बात करते हैं अपन एग्जाम की दृष्टि से कहां से क्वेश्चन आएगा। बिल्कुल बिल्कुल उपनाम ड्रोसोफिला की बात कर रहे हैं। अगर उपनामों की बात करें तो देखो उपनाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उपनाम से भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। तो पहले बात करेंगे उपनामों की। इस makka की खेती को देखो, यहां पर सबसे ज्यादा प्रोडक्शन हो रहा है वो सॉरी उत्पत्ति स्थल हो रहा है अमेरिका हो रहा है। तो इस फसल को कहा जाता है अमेरिका के रीढ़ की हड्डी। ध्यान रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, अमेरिका के रीढ़ की, रीढ़ की हड्डी। रीढ़ की हड्डी आप जानते हो सब मानव का सबसे प्रमुख अंग माना जाता है और वो माना जाता है रीढ़ की हड्डी। तो अमेरिका के रीढ़ की हड्डी किस फसल को कहा जाता है, तो वो आ गया आपको मक्का। इसी को कहा जाता है अनाजों की रानी, अनाजों की रानी, अनाजों का राजा किसे, अनाजों की रानी, इसको कहा जाता है अनाजों की रानी।
तो ध्यान रखना अनाजों का राजा किसे कहा जाता है, तो राजा कहा जाता है, राजा गेहूं को कहा जाता है। ध्यान रखना राजा कहते हैं गेहूं को और रानी कहते हैं किसको, मक्का को। तीन नाम इंपॉर्टेंट। अगर बात करें इसको कहा जाता है ड्रोसोफिला प्लांट, ड्रोसोफिला, ध्यान रखना ड्रोसो, ड्रोसोफिला पौधा भी कहा जाता है, प्लांट बोल दो पौधा बोल दो एक ही बात है। तो ड्रोसोफिला प्लांट भी किसे कहा जाता है, वो कहा जाता है किसको, मक्का को। मुर्गी का फूड, बिल्कुल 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 बात सही बता रहे हो आप, Agri Selection Point Jaipur बता रहे हैं, आईडी बना रखी है। तो अनाजों की रानी, अमेरिका के रीढ़ की हड्डी, और इसके अलावा ड्रोसोफिला पादप भी कहा जाता है किसको, मक्का को कहा जाता है। अब देखो बात कर ही लेते हैं, जो मक्का होती है दो काम इंपॉर्टेंट है मक्का के। एक तो जो जितने भी अपने मुर्गियों के आहार है, ध्यान रखना एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट बनता है, मुर्गियों के आवास के अंदर या मुर्गी पालन में सबसे ज्यादा व्यय किसमें होता है, सबसे ज्यादा खर्चा किसमें होता है, तो वो किसमें होता है, आहार में। मुर्गियों के आहार का प्रमुख भोजन किस फसल को माना जाता है, ये आएगा मक्का, क्योंकि मुर्गी के मुर्गी के जो चूजे होते हैं, मुर्गियां होती है, उनको अपन खिलाते हैं मक्का का दाना। तो क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सी खाद्यान्न फसल मुर्गियों के आहार की प्रमुख फसल मानी जाती है, तो वो कौन सी आएगी, मक्का। तो इसको काम में लेते हैं एक तो पोल्ट्री फार्म, और एक आपने दवाई का नाम सुना होगा, वैक्सीन आती है पेनिसिलिन, नाम सुना होगा आपके रोगों में मैंने बता दिया, अगर आपको याद है तो फटाफट कमेंट्स करो, पेनिसिलिन की औषधि किस रोग के रोकथाम के लिए लगाई जाती है, बिल्कुल बिल्कुल फटाफट बताओ। तो इसका काम हो गया, आप ध्यान रखना, इसका मेन काम हो गया पोल्ट्री फार्म, पोल्ट्री फार्म वह पेनिसिलिन, ध्यान रखना पेनिसिलिन, पेनिसिलिन दवाई उद्योग में कौन सी फसल काम में ली जाती है, वो ली जाती है कौन सी, मक्का। बिल्कुल बिल्कुल सभी को इस भारत की पावन धरा से प्रणाम। तो ये मुझे क्वेश्चन ये था, पेनिसिलिन औषधि किस रोग की रोकथाम के लिए लगाई जाती है, तो फटाफट आप इसका आंसर दीजिए। अब मैं बात करूंगा इसके प्रोडक्शन की। तो एक बार अगर आप इसके प्रोडक्शन की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट इसका उत्पादन बात करें तो देखो पूरे विश्व की बात करें तो आपको ये तो पता ही है कि सब उत्पत्ति स्थल किसको माना जाता है, अमेरिका को माना जाता है। तो सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा इसका प्रोडक्शन होगा यूएसए के अंदर होगा, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। सबसे ज्यादा उत्पादन कहां होगा, यूएसए, अमेरिका में होगा इसका उत्पादन पूरे विश्व के अंदर। अगर बात कर ले भारत की तो सबसे ज्यादा होगा आंध्र प्रदेश। ध्यान रखना makkakikheti कहां की जाती है, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। तो सबसे ज्यादा भारत के अंदर कहां होता है, आंध्र प्रदेश के अंदर होता है।
बेटा समय नहीं बदला, आज क्या मक्का की फसल थोड़ी सी बढ़ी है, डेढ़ घंटे की क्लास होगी, इसलिए मैंने आज थोड़ा सा आधे घंटे का टाइम चेंज किया है, इसलिए आप टेंशन ना ले, कल अपन आठ बजे मिलेंगे। तो सबसे ज्यादा उत्पादन की बात करें तो भारत में सबसे ज्यादा उत्पादन कहां होता है? वो होता है अमेरिका, विश्व में। अगर बात करें भारत में तो सबसे ज्यादा भारत में कहां उत्पादन होता है? आंध्र प्रदेश में। मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, पेनिसिलिन औषधि किसकी रोग की रोकथाम के लिए लगाई जाती है? अभी तक किसी भी स्टूडेंट का आंसर नहीं आया। हाँ, अब बात कर रहे हैं राजस्थान के अंदर, तो राजस्थान में सबसे ज्यादा मक्का की खेती कहां की जाती है? वो की जाती है भीलवाड़ा। ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भीलवाड़ा। सभी लिंक को एक बार अपने साथियों के पास और सभी व्हाट्सएप ग्रुपों में भेज दीजिए, ध्यान रखना। बेटा यूपी बुक में यूपी गलत है बेटा, यूपी नहीं आएगा, आंध्र प्रदेश आएगा, ध्यान रखना। अभी लेटेस्ट डाटा की बात करें तो एक बार लिंक को भी आप शेयर कर दे ताकि और भी जो सो रहे हैं, जो चाय पी रहे हैं, वो भी अब जाग जाए। तो फटाफट ये देखिए, यूएसए, आंध्र प्रदेश और भीलवाड़ा में, राजस्थान में भीलवाड़ा सबसे ज्यादा इसका प्रोडक्शन होता है। तो ये तो हो गई इसकी कोमल बात, कॉमन बात। अब बात करूंगा इसके, देखो इसका जो पुष्पक्रम होता है, मक्का का पुष्पक्रम। देखो मक्का में से एक भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि चार एग्जाम हुए सुपरवाइजर के, चारों में एक मक्का का एक क्वेश्चन आया और ये पांचवा होने वाला है जो 2021-22 में होने की संभावना है। तो इसमें भी आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो फटाफट तो फटाफट आप एक बार इसको क्वेश्चन को आंसर बताइए कि सबसे ज्यादा, सॉरी, पेनिसिलिन औषधि किस रोग की रोकथाम के लिए लगाई जाती है? पेनिसिलिन ज्वर रोधी बिल्कुल सही है गौरी शंकर जी, लेकिन मैं पूछ रहा हूं रोग कौन सा है, किस रोग की रोकथाम के लिए पेनिसिलिन औषधि लगाई जाती है? अरे मैं पढ़ा चुका हूं रोगों को, आपको शायद याद नहीं होगा। एक बत्तीलाल जी कह रहे हैं चेचक, ये गलत बता रहे हैं, गलत बता रहे हैं, ध्यान रखना। तो अब आपको क्वेश्चन आएगा कि जो मक्का का पुष्पक्रम होता है इसको क्या कहा जाता है? स्पेडिक्स। ध्यान रखना, पुष्पक्रम को, पुष्पक्रम को क्या कहा जाता है? स्पेडिक्स, स्पेडिक्स। ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मक्का के पुष्पक्रम को कहा जाता है स्पेडिक्स। अगर बात कर ले यहीं पे इसके नर पुष्प को क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है टेसल। तो नर भाग को क्या कहा जाता है? नर को बोलते हैं टेसल। आगे बताऊंगा कौन सा पहले होता है। नर को बोलते हैं टेसल। अगर मादा पूछ ले आपको, मादा पुष्प को क्या बोलते हैं, तो वो बोलते हैं सिल्क। क्या बोलते हैं? सिल्क। मादा पुष्प को क्या बोलते हैं? मादा को सिल्क, सिल्क। और नर को बोलते हैं टेसल, नर को बोलते हैं टेसल। बिल्कुल स्पेडिक्स, स्पेडिक्स संजय कुमार गुजर जी बता रहे, गुजर जी प्रणाम। तो ध्यान रखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
बिल्कुल बिल्कुल, तो आप ले सकते हो इसका स्क्रीनशॉट। और फिर बात करूंगा, आ, एक क्वेश्चन और मैं आपको बता देता हूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। भारत के अंदर सबसे ज्यादा जो makka की खेती की जाती है वो की जाती है आंध्र प्रदेश में। लेकिन क्वेश्चन आपको दे सकता है भारत में कौन सा राज्य है जहां पर सभी ऋतुओं में makka की खेती की जाती है। सभी ऋतुओं मतलब गर्मी, सर्दी, बरसात सब में। तो भारत का कौन सा राज्य है जहां पर तीनों ऋतुओं में इस makka की खेती की जाती है और प्रमुख रूप से उस राज्य को सबसे बेहतर राज्य माना जाता है। तो ध्यान रखना बिहार, यहां मैं ऊपर लिख देता हूं, रेड पेन से लिख देता हूं, बिहार राज्य में ध्यान रखना बिहार, इस बिहार के अंदर तीनों ऋतुओं में, तीनों ऋतुओं में, तीनों ऋतुओं में, तीनों ऋतुओं में क्या की जाती है, इसकी खेती की जाती है बिहार। अगर बिहार के पड़ोसी राज्यों की बात कर ले तो यूपी और राजस्थान के अंदर भी तीनों राज्यों में की जाती है, राजस्थान और यूपी, ये तीनों चीजें ध्यान रखना, बिहार, यूपी और राजस्थान। लेकिन अगर ऑप्शन में पहले बिहार भी आए तो पहले आपको टिक करना है बिहार, ध्यान रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बिहार राज्य के अंदर तीनों ऋतुओं में क्या की जाती है, makka की खेती की जाती है। मैं बताऊंगा राजस्थान में कौन से राज्य में, कौन से जिले में की जाती है, लेकिन पहले आप ले लो एक बार इसका स्क्रीनशॉट और फिर बात करते हैं अपन आगे। तो फटाफट एक बार जितने भी साथी लाइव जुड़े हुए हैं, आज तो लाइवों की लाइकों की संख्या भी कम है, लाइक भी नहीं हुई अभी तो सौ लाइकों की संख्या भी कम है और लाइव जो जुड़ने वाले स्टूडेंट है उनकी संख्या तो बिल्कुल ही कम है। तो एक बार सब एक बार इस लिंक को ग्रुपों में फेंक दो फटाफट, अपने व्हाट्सएप ग्रुपों में फेंक दो फटाफट, और अपने स्क्रीन जो ये इसकी लिंक है इसको अपने स्टेटस भी लगा लो, क्योंकि एक मिनट बाद में फिर मैं वापस आपसे लाइव जुड़ूंगा। तो फटाफट जुड़ जाइए, फटाफट फटाफट एक बार इस लिंक को शेयर कर दो अपने ग्रुपों में। जब तक डेढ़ सौ लाइक लाइव नहीं जुड़ेंगे तब तक अपन बात ही नहीं करेंगे, शांत मौन मौन हो जाऊंगा। फटाफट एक सौ सवा सौ से ऊपर पहुंच चुके हैं, तो फटाफट एक बार लाइक भी बढ़ा दे और डेढ़ सौ के लगभग लाइव भी जोड़ दे। अरे आज मैं बात करूंगा एग्जाम में कैसे कैसे क्वेश्चन आएंगे, makka से एक भी क्वेश्चन आपका नहीं बचने वाला। आज जब तक नहीं छोड़ेंगे, जब तक नहीं तोड़ेंगे छोड़ेंगे, वो कौन सा डायलॉग है मैं भूल जाता हूं। तो फटाफट पापा का हेलीकॉप्टर जी, आप सभी को प्रणाम, सभी को प्रणाम। लाइकों की संख्या 100 प्लस हो गई, लेकिन लाइवों की संख्या 120 प्लस जा रही है, लेकिन 150 नहीं जा रही, क्या चक्कर है? एक बार लिंक को जरूर अपने व्हाट्सएप ग्रुप में फेंकिए ना, अपने पड़ोसियों के ग्रुप में या किसी के ग्रुप में, गांव वालों के ग्रुप में, किसी में फेंकिए फटाफट, फटाफट फेंक दीजिए।
उतार लिया होगा सभी ने। आगे मैं बात करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक मोटिवेशनल शायरी सुना देता हूं। यही जज्बा रहा, फटाफट देखो डेढ़ सौ लाइक पहुंचा दी भाई। बात वॉइस प्रॉब्लम बेटा आएगी, ऐसी कभी कभी आ जाती है ये प्रॉब्लम, कभी ठीक ही नहीं हो रही। चलो मैं बात कर रहा था मक्का की, तो राजस्थान का कौन सा जिला है? राजस्थान में भीलवाड़ा, नाम सुना होगा आपने, राजस्थान में भीलवाड़ा का नाम सुना होगा, भीलवाड़ा। ये जो भीलवाड़ा जिला है यहां पर, सॉरी राजस्थान में बांसवाड़ा, भीलवाड़ा में तो क्या होती है सर्वाधिक उत्पादन, सर्वाधिक राजस्थान में सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है तो वो आ जाएगा भीलवाड़ा। लेकिन क्वेश्चन की लाइन ये आएगी राजस्थान में किस जिले में, राजस्थान के किस जिले में सबसे ज्यादा तीनों ऋतुओं में मक्का की खेती की जाती है? ध्यान रखना रहे बांसवाड़ा। बांसवाड़ा जो है ना, बांसवाड़ा इस जिले में तीनों ऋतुओं में, तीनों ऋतुओं में, ऋतुओं में क्या की जाती है, इसकी खेती की जाती है, खेती की जाती है। और ध्यान रखना राजस्थान में मोस्टली जो मक्का बोई जाती है वो कब बोई जाती है आपको पता ही है, खरीफ में। लेकिन क्वेश्चन मैडम ऐसा देगी कि राजस्थान में किस जिले में रबी की मक्का बोई जाती है। देखो मैं क्वेश्चन भी बता देता हूं कैसा छपेगा, कैसा छपेगा। बिल्कुल बिल्कुल, बांसवाड़ा में तीनों ऋतुओं में क्या की जाती है, मक्का की खेती की जाती है। भैंसों का रखवाला बोला सर बाबाजियों के ग्रुप में फेंक दो। बेटा फेंक दे, लिंक को उठा उठा के फेंक दे। बाबाजी हो चाहे वो बाबाजी की चेलियों के ग्रुप में हो, चाहे गांव का ग्रुप हो, चाहे स्टूडेंट का ग्रुप हो, चाहे किसी का हो, चाहे राजनेताओं का भी फेंक दे इस ग्रुप की लिंक को, इस वीडियो की लिंक को फेंक दो, तुम तो मर्जी आई वहां फेंक दो, टेंशन मत लेना, लेकिन अपने मोबाइल से निकाल के मत फेंक देना वरना तुम तो जुड़े रहो ना। देखो तीनों ऋतुओं में खेती, अब देखो एग्जाम में एक क्वेश्चन में छपने लायक बता रहा हूं और हंड्रेड परसेंट छपेगा, आप चाहे विश्वास करें या ना करें। मैं कह रहा हूं पहले भी छप, छपा जा चुका है और अब और छपेगा। और इस क्वेश्चन के ऊपर थ्री स्टार सब स्टूडेंट थ्री स्टार लगा लेंगे और कॉपी के सबसे ऊपरी पेज पे लिखेंगे इस क्वेश्चन को। जब भी आप नहाने जाओ चाहे खाने जाओ, इस क्वेश्चन को आप जरूर याद रखना। एक योजना थी, एक कार्यक्रम था, एक प्रोग्राम था, उसका नाम था गोल्डन रेज। ध्यान रखना गोल्डन रेज, गोल्डन रेज अगर ये आपके दिमाग में याद हो गया तो ये समझो आपके तीन नंबर कृषि पर्यवेक्षक या जेट आईसीआर बीएचयू में पक्के हो गए। ध्यान रखना गोल्डन रेज, इसको बोलते हैं सुनहरी किरण, इसी को बोलते हैं सुनहरी किरण। ये ढूंढने से भी नहीं मिलेगा आपको बुकों में, सुनहरी किरण कार्यक्रम, ध्यान रखना सुनहरी किरण कार्यक्रम, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और छप गया, समझो छप गया, आपकी किस्मत बदल सकती है इस क्वेश्चन को। गोल्डन रेंज क्वेश्चन आएगा, गोल्डन रेंज कार्यक्रम किस फसल से संबंधित था और यह कार्यक्रम चलाया गया था 2009 के अंदर। ध्यान रखना 2009 के अंदर गोल्डन रेंज कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया? 2009 के अंदर। और राजस्थान के तीन जिले याद रखना, बहुत स्टूडेंट आंसर दे चुके, राजस्थान में तीन जिले, बेटा चित्तौड़गढ़ में भी makkakikheti की जाती है, लेकिन क्वेश्चन आपको बांसवाड़ा में पहले आए तो बांसवाड़ा में की जाती है पहले आंसर। ध्यान रखना गोल्डन रेंज कार्यक्रम का जो मतलब जो इस कार्यक्रम का उद्देश्य था तो वो क्या था, उद्देश्य की बात कर लो आप, उद्देश्य makkakikheti को बढ़ावा देना, makkakikheti को बढ़ावा देने के लिए कौन सा कार्यक्रम चलाया गया? गोल्डन रेंज। कब चला गया? 2009 के अंदर। और इस कार्यक्रम में तीन जिले शामिल है, कौन कौन से? ध्यान रखना, बांसवाड़ा, बांसवाड़ा आएगा, बांसवाड़ा मेरा स्पीकर फटने वाला, लेकिन आपने वीडियो को शेयर नहीं किया। बांसवाड़ा, उदयपुर और डूंगरपुर, उदयपुर और डूंगरपुर, डूंगरपुर, ये तीन जिले सबसे इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। इन तीनों जिलों के अंदर गोल्डन रेंज कार्यक्रम चलाया गया। सुनहरी, सुनहरी, बिल्कुल बिल्कुल कविता मीणा जी का राइट आंसर था सुनहरी, सुनहरा कार्यक्रम, गोल्डन रेंज, सुनहरी किरण, बिल्कुल बिल्कुल। तो ये कार्यक्रम चलाया गया था 2009 के अंदर makkakikheti को उत्पादन बढ़ाने के लिए, मक्का का उत्पादन बढ़ाने के लिए। अब क्वेश्चन आ जाए कि कौन सी खाद्यान्न फसल का सर्वाधिक साइलेज, साइलेज आप जानते हो जो भी चारा होता है, हरा चारा, उसको संरक्षित करके पशुओं को आगे भविष्य के लिए उपयोग में लेना। तो मक्का जो होती है, एक तो मुर्गी आहार में और एक साइलेज के रूप में किसको, कौन सी फसल सर्वाधिक उपयोग में लाई जाती है वो आप जानते हो, पहले बता भी चुका, तो वो कौन सी आएगी? मक्का। लेकिन आपसे क्वेश्चन ये, इसमें से ये क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट है। अब एक और क्वेश्चन बता रहा हूं, वो आएगा एग्जाम में आएगा। जितने भी अनाज वाली फसलें, सबसे ज्यादा अनाज वाली फसलों में आपको पता कौन कौन आएगा, धान आएगा, मक्का, ज्वार, बाजरा, गेहूं, ये सब धान कौन सी है? खाद्यान्न फसलें, मतलब अनाज वाली फसलें, मतलब ग्रेमिनी कुल की फसलें, मतलब पोएसी कुल की फसलें। तो जितनी भी अनाज वाली फसलें हैं, सबसे ज्यादा उत्पादक क्षमता, सबसे ज्यादा उत्पादक क्षमता कौन सी फसल की होती है, तो वहां राइट आंसर आएगा क्या? मक्का। मतलब कह सकता हूं अनाज वाली, अनाज वाली फसलों में, अनाज वाली फसलों में सर्वाधिक, सर्वाधिक उत्पादक क्षमता, उत्पादक क्षमता किस फसल की है? तो वहां पर क्या आएगा? मक्का आएगा, मक्का। और इसकी उत्पादक क्षमता की बात करें तो लगभग 120 क्विंटल, ध्यान रखना 120 क्विंटल प्रति हेक्टेयर क्या होती है, इसकी उत्पादन क्षमता होती है। रख वो हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समुंदर भी आएगा। अरे थक कर ना बैठ मंजिल के मुसाफिर, तुझे मंजिल भी मिलेगी और मंजिल मिलने का मजा भी आएगा। तो ये क्वेश्चन भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बेटा बहुत ही महेंद्र सैनी ने बहुत ही अच्छी शायरी लिखी है, बहुत मजा आ गया भाई। अनाज वाली फसलों में सर्वाधिक उत्पादन देने वाली क्षमता कौन सी फसल की है? वो आएगा आपका मक्का। और 100 लगभग 115 से 120 क्विंटल क्या मानी जाती है, इसकी प्रति हेक्टेयर उपज मानी जाएगी अनाज वाली फसलों में। ध्यान रखना, अगर क्वेश्चन आ जाए कौन सी फसल, कौन सी खाद्यान्न फसल मृदासरण को बढ़ावा देती है, मृदासरण को बढ़ावा देती है, ध्यान रखना बढ़ावा देने वाली फसल। अरे मृदासरण को बढ़ावा देने वाली कौन सी फसल मानी जाएगी? ध्यान रखना वो मानी जाएगी मक्का। मैं ऊपर लिख देता हूं, मृदासरण, मृदासरण को, को बढ़ावा देने वाली, बढ़ावा देने वाली फसल, देने वाली फसल कौन सी है? मक्का है। क्यों? क्योंकि, क्यों है रे? अरे ये इसलिए है क्योंकि इसकी जो जड़ें होती है, मक्का की जड़ें आपने देखी होगी कि डांस ही डांस चल जाते हैं नीचे, आप देखना जड़ें कैसी जमती है, इसका जो तना होता है, इसकी जो जड़ें होती है उनको बोलते हैं ब्रेस, ब्रेस या बोल दो प्रॉप जड़ें। मक्का में कौन सी जड़ें पाई जाती है? ब्रेस, ब्रेस बोल दो या फिर बोल दो प्रॉप जड़ें। कौन सी जड़ पाई जाती है मक्का में? प्रॉप जड़े या ब्रेस जड़े। इसलिए ये जो फसल है ये कौन सी मानी जाती है? सर टेलीग्राम पर टेस्ट कब होते हैं? किस्मत यादव जी टेलीग्राम पर टेस्ट डेली होते हैं, पिछले दो दिन से टेस्ट रुके हुए हैं, अब शायद आज से चालू हो जाएगा। पापा का शक्तिमान बोल रहा आज इतनी जल्दी, बेटा जल्दी जल्दी के चक्करों में तुम्हारे को पता ही नहीं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो और इसके घंटे वाला जो बटन है उसको क्या कर लो आप, उसको घंटे वाले बटन को दबा दो ताकि कभी भी क्लास चले, रात को 10 बजे चले, 12 बजे चले, आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। ठीक है, तो आप घंटा जरूर दबा ले। तो एक बार आप इसको भी उतार लो, उसके बाद में बात करेंगे इंपॉर्टेंट। फटाफट लो इसका स्क्रीनशॉट।
हाँ उतली फसल गुजर जी कह रहे उतली फसल भी कहते हैं बेटा, बिल्कुल बिल्कुल गुजर जी आपको याद आ गया। अब मैं बात करूंगा इसकी सबसे इंपॉर्टेंट बात, प्रोटोएंड्री। देखो नाम बहुत कॉमन है, वैसे मैंने बता चुका। प्रोटोएंड्री, ये जो मक्का होती है वो कैसी होती है? प्रोटोएंड्री। नाम सुना होगा आपने प्रोटोएंड्री। ये फसल होती है प्रोटोएंड्री। प्रोटोएंड्री उसको कहते हैं जिसके पुष्प, मान लो नर पुष्प, नर जननांग मादा से पहले ही पककर तैयार हो जाए। मतलब एक मादा पुष्प है, एक नर पुष्प है, तो ये मादा है और ये है नर। तो इसमें अगर नर पुष्प पहले पक के तैयार हो जाए तो क्या होगा? वो प्रोटोएंड्री। तो मक्का कैसी फसल है? प्रोटोएंड्री है। ध्यान रखना, मक्का क्या है? प्रोटोएंड्री फसल मानी जाती है, क्योंकि इसमें नर पुष्प क्या होते हैं, पहले पककर तैयार हो जाती है। तो मक्का क्वेश्चन लिख देता हूं, मक्का प्रोटोएंड्री, प्रोटोएंड्री फसल मानी जाती है, फसल मानी जाती है, जाती है। क्यों? क्योंकि इसमें नर पुष्प, लिख देता हूं नर पुष्प, नर पुष्प पहले पकता है, पहले पकता है। प्रोटोगाइनी सुना होगा, अगर बात पहले मादा हो तो प्रोटोगाइनी। अब देखो प्रोटोएंड्री, जो नर भाग होता है, इसका नर पुष्प होता है, नर पुष्प उसको क्या बोलते हैं, मैंने बता चुका। और मादा पुष्प को क्या बोलते हैं, मादा पुष्प को क्या बोलते हैं? तो नर पुष्प होगा उसको बोलेंगे टेसल। क्या बोलते हैं? टेसल, टेसल, टेसल। नर पुष्प को बोलते हैं टेसल और मादा पुष्प को बोलते हैं सिल्क। ध्यान रखना, मादा पुष्प को क्या बोलते हैं? सिल्क। अरे आपने जो मक्का होती है सर, वो घंटा वाली कहानी सुना दो संजय गुजर जी, घंटा वाली कहानी बेटा अगर टाइम मिल जाएगा तो घंटा वाली कहानी सुनाऊंगा। ऑफलाइन में सुना था ना तुम्हारे को घंटा वाली कहानी, सब सुने हुए हैं, लगभग लगभग सब सुने हुए हैं घंटा वाली कहानी, तो इसलिए नहीं सुना पाऊंगा। ऑफलाइन में जब आओगे तो जरूर ऑफलाइन में आपको घंटा वाली कहानी जरूर सुनाऊंगा। देखो मादा पुष्प क्या होता है, मादा पुष्प को बोलते हैं सिल्क। आपने देखा होगा जो मक्का होती है वैसे जैसे कोई वो जो लड़कियों के बाल होते हैं ना, वैसे वैसे वो सिल्क निकल जाते हैं पहले। मक्का का जो पौधा होता है उसमें छोटे छोटे से बाल, उनको ही बोलते हैं सिल्क। तो मादा क्या होते हैं, मादा पुष्प बाद में आते हैं और नर पुष्प क्या आते हैं, पहले आते हैं। तो नर पुष्प को बोलते हैं टेसल। अब क्वेश्चन यहां से ये भी नहीं आएगा क्योंकि ये तो क्वेश्चन ग्यारहवीं के बच्चों को भी याद है, सुपरवाइजर वालों को तो याद है ही, लेकिन ग्यारहवीं वाला बच्चा भी बता देगा क्योंकि मादा पहले कौन आएगा इसके अंदर। अब मैं बात कर रहा हूं, क्वेश्चन ये आएगा कि जो नर पुष्प होता है जिसको अपन क्या बोलते हैं, टेसल बोलते हैं, बुआई के कितने दिन बाद में आता है। क्वेश्चन आएगा बहुत इंपॉर्टेंट। तो इस ये आता है लगभग 45 से 50 दिन बाद में, ध्यान रखना, याद रख लेना, 45 से 50 दिन बाद में।
कब निकलता है? नर पुष्प टेसल कब निकलता है? बुआई के 45 से 50 दिन बाद में। और मादा कब आएगा? सिल्क। अब इसके लगभग 7 से 10 दिन बाद, 7 से 10 दिन बाद, तो ध्यान रखना यहां पर कॉमन आंसर आ सकता है आपका कि इसको बोल सकते हो आप 50 से लेकर 55 दिन बाद, 50 से लेकर 55 दिन बाद में क्या आएगा? वो आएगा। 55 से 60 भी कर सकते हो, 52 से 60 भी कर सकते हो, ज्यादा आप अंगुली ना उठाए पढ़ाई के ऊपर। औसत 55 से 50 से 55 दिन माना जाता है। बिल्कुल बिल्कुल सभी का राइट आंसर है, सब लालाओं लालियों को सबका राइट आंसर है। ये कौन जुड़ा रहा है? ग्रुपी Chawandiya ji, love you sir ji, thank you बेटा, थैंक यू. देखो 50 से 55 दिन बाद में क्या निकलता है? सिल्क निकल जाता है। तो ये थी इसके बारे में कॉमन बात। अब एक क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट बनता है मक्का से, डिटेसलिंग। ध्यान रखना, इधर खोपड़े में घुसा लेना। डिटेसलिंग क्या होता है? डिटेसलिंग, डिटेसलिंग, ये वर्ड मैं रेड पेन से लिख रहा हूं, व्हाइट से लिख रहा हूं। डिटेसलिंग, डिटेसलिंग, ध्यान रखना, डिटेसलिंग वर्ड याद रख लो। डिटेसलिंग किसको बोलते हैं? वापस ब्लैक पेन ले रहा हूं रे, इसलिए ले रहा हूं, ये दिख गया होगा आपको। डिटेसलिंग किसको बोलते हैं? मक्का में या वो आ जाए क्वेश्चन, डिटेसलिंग का संबंध किस फसल से है? बेटा संडे से संडे टेस्ट अगर आपको देना है, पास ही आपको होना है, सुपरवाइजर अगर आपको बढ़ना है तो लालाओ मैं फिर बता दिया रहे, ये आज ही ऐप डाउनलोड कर लो। ये आपकी जो स्क्रीन के ऊपर चल रहा है, इस ऐप को आज ही डाउनलोड कर लो। मैं कह रहा हूं सुपरवाइजर बन के ही निकल जाओगे, बन के ही निकल जाओगे। बाईस सौ चौवन जो पद है आपकी जिंदगी के सबसे बड़े, और कृषि विभाग के 109 साल के इतिहास में अब तक इतने बड़े पद नहीं आए रहे। ग्यारह सौ रुपये आपके लिए माई बाप नहीं है, ध्यान रखना, माई बाप नहीं है। विनीता लोडा लदाना जी ने बहुत ही अच्छा आंसर दिया, बिल्कुल टेसल को रिमूव करना। ये आप ऐप डाउनलोड कर लो, ASP Coaching Jaipur, ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट ऐप है। यहां चलता आपका हर संडे को शाम पांच बजे टेस्ट, और ये टेस्ट आप दोगे तब जाके आपको कृषि पर्यवेक्षक बनने के जो सुगंध है, जो सपने हैं, सपनों की जो सुगंध है, महक आएगी, तब जाके सफल होगे। आप फ्री के चक्रों में अपना मुंह खराब ना करें, अपना दिमाग खराब ना करें। बिल्कुल बिल्कुल सबने आंसर लगभग लगभग देखो, देखो सभी का आंसर लगभग लगभग सही आया। डी टेसलिंग किसको कहा जाता है? ध्यान रखना, डी टेसलिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है। एक बंटी लाल जी, बंटी लाल जी ने बिल्कुल राइट आंसर दिया है, और सभी को लगभग लगभग ये आंसर आता है, लेकिन बहुत से प्यारे प्यारे बच्चों को नहीं आता है। बहुत से बच्चे हैं डी टेसलिंग बोलते हैं, किसको बोलते हैं? मक्का में नर पुष्प को हटाने की जो क्रिया होती है उसको बोलते हैं डी टेसलिंग। मतलब नर पुष्प को हटाना, और नर पुष्प कौन सा है? पुष्प को हटाने की क्रिया, हटाने, हटाने की क्रिया, हटाने की क्रिया को क्या कहा जाता है? वो कहा जाता है डीटैसलिंग। ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात कर लूं मैं जो मक्का होती है इसके जो दाने को क्या कहा जाता है, इसका फल प्रकार क्या है, तो आप पढ़ रहे हो कौन सी फसलें, कौन सी फसलें हैं ये, ये है खाद्यान्न की फसलें, ग्रेमनी या पोएसी, ये फसल है तो इसका फल प्रकार या दाना क्या होगा, वो होगा केरियोप्सिस। कौन होगा? केरियोप्सिस। ध्यान रखना फल प्रकार, फल प्रकार बोल दो, दाना बोल दो, वो होगा केरियोप्सिस। अब एक बहुत अच्छा क्वेश्चन बता रहा हूं आपको, वो एग्जाम में छप सकता है। जो मक्का होती है उसमें अंकुरण प्रतिशत कितना होता है? ध्यान रखना जितनी भी खाद्यान्न फसल है, चाहे गेहूं बात कर लो, बाजरा बात कर लो, ज्वार मक्का सब बात कर लो, तो सबसे ज्यादा अंकुरण प्रतिशत किसका होता है? वो होता है मक्का का। ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लेना। अंकुरण प्रतिशत, मक्का का अंकुरण प्रतिशत माना जाता है नब्बे प्रतिशत। ध्यान रखना रहे नब्बे प्रतिशत। सौ दानों को बोओगे तो नब्बे उग जाएंगे, क्योंकि मक्का को अपन भिगो के बोते हैं, रात को भिगो देंगे उसके बाद में बोएंगे। तो मक्का का अंकुरण प्रतिशत माना जाता है लगभग नब्बे परसेंट। कुछ बुकों में छियानवे भी दे रखा है, कुछ में बानवे भी दे रखा है, ऑथेंटिक बुक में आपके नब्बे प्रतिशत दे रखा है। ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट बात कर दी। हाँ बेटा वो छियानवे वाले भी सही है, मैं गलत नहीं ठहरा रहा, बहुत सी दो तीन ऑथेंटिक बुक हैं, सब में अलग अलग दे रखा, लेकिन आपको नब्बे से कम तो करना ही नहीं है, भूल के ही, भूल के ही। तो नब्बे प्रतिशत क्या, नब्बे टू नाइन्टी फाइव बिल्कुल राइट आंसर है। सर ऑनलाइन और ऑफलाइन में क्लास में अंतर आता है क्या? बेटा जिंदगी माँ बापू पूछ रहा है ऑनलाइन और ऑफलाइन। बेटा ऑनलाइन और ऑफलाइन में तो फर्क रहेगा ही यार। ऑनलाइन में आपको लगभग सत्तर परसेंट मैटर दिया जाता है। अभी मान लो कोई नस्ल भी पढ़ाई जा रही है, आपको सात लाइनें हम पढ़ा देते हैं, तीन लाइनें तो बचा के रखते हैं, तीन लाइनें तो फिर ऑफलाइन में ही पढ़ाई जाती है। तो आप ये ना सोचो कि पूरा जितना है धन दौलत है वो सब ऑनलाइन में दे दिया जाए, नहीं, ये गलत सोच है। ऑफलाइन ऑफलाइन ही रहेगी बेटा, तीन तीस परसेंट और आपको एक्स्ट्रा पढ़ाया जाता है, तो इसलिए आप निश्चिंत रहिए। अगर आपके सपने साकार करने हो तो आप ऑफलाइन भी आ सकते हो, फिर भी अगर आपके पास समय ना हो तो ऑनलाइन के माध्यम से भी आप सपने साकार कर सकते हो। एग्जाम में आए तो क्या करें बेटा, नब्बे परसेंट नब्बे अबाउ आएगा, उसके बाद में अस्सी से पिचासी ऑप्शन ही ऐसे आएगा, सत्तर से पिचहत्तर उस प्रकार से ऑप्शन आएगा, आपको करना है नब्बे प्लस। तो इसका हो गया अंकुरण प्रतिशत क्या हो गया नब्बे प्रतिशत। और अब एक लास्ट क्वेश्चन बता देता हूं, बेसिक क्वेश्चन जो कि आपको एग्जाम में छपने की संभावना भी इसकी भी हो सकती है। जो मक्का की जीन होती है, मक्का की प्रोटीन होती है, उसको बोलते हैं जीन। ध्यान रखना मक्का की जीन कौन सी होती है, तो मक्का की जीन मैं इधर लिख देता हूं, मक्का की जीन वो कौन सी होती है? Opaque two, opaque two, opaque two, ध्यान रखना, एक तो ओपेक टू और एक कहते हैं flori two, flori two, flori two. इन दोनों को आप लिख लो और इसको आप उतार लो। सर जितने पापा का शक्तिमान करा, बहुत ज्यादा अंतर है सर ऑनलाइन और ऑफलाइन। 105 नंबर बेस से हो। अच्छा पापा का लाडला बेटा 105 नंबर ऑफलाइन बेस से थे, इसलिए आपको एहसास हो रहा कि ऑनलाइन ऑनलाइन ही रहेगा और ऑफलाइन ऑफलाइन ही रहेगा। कोई दिक्कत नहीं बेटा, ऑफलाइन देखो, ऑफलाइन में बहुत ही ज्यादा मतलब एक तो समझ में आती है, अभी ऑनलाइन में आप नीचे आपकी स्क्रीन के ऊपर चल रहा है सचिन ने ठोकी 50 गेंदों में अर्धशतक, तो आप क्लास लेते लेते ही 50 वो शतक देखोगे आप सचिन का, भूल जाते हो, दिमाग से उतर जाता है, भोला स्वभाव आपका। इसलिए ऑफलाइन ऑफलाइन ही रहेगी। ऑफलाइन में तो कूट मार पीट के ठोक कभी कैसे भी आपको समझाना पड़ता है, लेकिन समझाना पड़ेगा, क्योंकि ऑफलाइन की फीस 12,000 और ऑनलाइन की फीस 1100, तो कंपेरिजन तो आप कर ही नहीं सकते। तो फटाफट उतार लो एक बार, फटाफट उतार लो। और एक बार लाइकों की संख्या भी 200 हो चुकी है, तो एक बार उनको भी 250 कर दो। अब बात करूंगा मैं यहां से क्वेश्चन आपको, देखो बहुत ही मजा आने वाला। अब आगे अब आएगा मजा पढ़ाई का, क्योंकि अब तक तो पढ़े थे अपन, उतार लिया होगा आपने। अब देखो अपन ने बात कर ली बेसिक बात, अब छोटी छोटी पांच सात लाइनें और फिर अपन घुस जाएंगे मक्का के अंदर, फिर घुसेंगे अपन मक्का। मक्का में प्रोटीन की बात करें तो इसमें देखो प्रोटीन होती है वो होती है 10%। मक्का में प्रोटीन कितनी पाई जाती है? 10% क्या पाई जाती है? प्रोटीन पाई जाती है। लेकिन प्रोटीन को क्या बोलते हैं? जीन। ध्यान रखना, इसकी जो प्रोटीन को बोलते हैं जीन, मैं अभी बता ही चुका हूं मक्का की प्रोटीन को क्या बोलते हैं? जीन बोलते हैं। और इस जीन में मैं क्वेश्चन बता रहा हूं, समझ लेना, मक्का की प्रोटीन के अंदर दो क्या पाए जाते हैं? अम्ल अनुपस्थित होते हैं। कौन कौन से अम्ल नहीं पाए जाते हैं? मक्का की प्रोटीन होती है 10% मक्का में प्रोटीन पाई जाती है और प्रोटीन को कहा जाता है जीन। और मक्का में कौन कौन सी प्रोटीन पाई जाती है वो मैंने अभी जस्ट बताया था इससे पहले के लाइन। देखो दोबारा पढ़ लो लालाओ, दोबारा पढ़ लो, भूल मत जाना। मक्का की प्रोटीन को क्या बोलते हैं? जीन बोलते हैं। और मक्का में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? ओपेक टू और फ्लोरी टू, ओपेक टू और फ्लोरी टू। अब देखो यहां पर इस प्रोटीन के अंदर क्या होता है, मक्का में कितनी परसेंट पाई जाती है? 10%। लेकिन इसके अंदर अमीनो अम्ल की अनुपस्थिति होती है। कौन कौन से अमीनो अम्ल नहीं पाए जाते हैं? तो एक ने बिल्कुल, रोहित जाट जी ने बिल्कुल राइट आंसर दिया। इस जीन के अंदर ध्यान रखना अनुपस्थित, अनुपस्थित कौन सी अनुपस्थित अम्ल, मक्का की प्रोटीन में कौन सा अम्ल अनुपस्थित होता है? एक तो होता है लाइसिन और एक होता है ट्रिप्टोफेन। ध्यान रखना, लाइसिन, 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 नाम याद रखना लाइसिन, और एक होता है साथ में क्या होता है? ट्रिप्टोफेन, ट्रिप्टोफेन। ये दोनों अम्ल अनुपस्थित होते हैं। कौन कौन से? लाइसिन और ट्रिप्टोफेन। ये कम मात्रा में पाए जाते हैं, बिल्कुल अनुपस्थित होते हैं। अगर बात कर ले प्रोटीन, आपको याद हो गई 10% प्रोटीन का नाम क्या है? जीन, और जीन में कौन कौन से अम्ल अनुपस्थित होते हैं? लाइसिन और ट्रिप्टोफेन। अगर बात करें वसा, तो इस मक्का के अंदर वसा की जो मात्रा होती है वो लगभग कितने परसेंट होती है? तो ध्यान रखना 4%। वसा बोल दो आप या तेल बोल दो तो कितना होगा वसा, या फिर बोल दो आप तेल, तो कितना परसेंट होगा? 4%। अगर प्रोटीन पूछे तो आपको 10% हो गई। अगर कार्बोहाइड्रेट पूछ ले तो कार्बोहाइड्रेट होती है मक्का के अंदर लगभग 70%। कार्बोहाइड्रेट कितनी होती है? लगभग 70%। मक्का के अंदर कार्बोहाइड्रेट कितनी होती है? 70%। शक्ति रत्ना प्रोटीना में बहुत होती है। बेटा मैं बताऊंगा, पीयू जी बताऊंगा भी आपको, आगे आएगा वेराइटियों के अंदर क्यों होती है, उसके अंदर भी क्या रीजन है, थोड़ी सी देर की बात है, वो अपन बात करेंगे उसके बाद में। अब देखो कार्बोहाइड्रेट क्या होती है, 70% मक्का के अंदर पाई जाती है। अब बात करें इसका टेस्ट वेट, परीक्षण भार कितना होता है मक्का के 1000 बीजों का भार कितना होता है, तो टेस्ट वेट परीक्षण भार कितना होता है, परीक्षण भार कितना होता है मक्का का, तो लगभग 200 से 250, 200 से 250 होता है कितना टेस्ट वेट, और 200 से 250 ग्राम, 1000 बीजों का भार कितना हो गया 200 से 250 ग्राम। तो ये हो गया इसका परीक्षण भार। अब मैं एक क्वेश्चन बता रहा हूं और वो क्वेश्चन आपको शायद आता भी होगा, लेकिन बहुत से स्टूडेंटों का मेज का क्लासिफिकेशन बेटा अभी कराऊंगा, वर्गीकरण आपको बताऊंगा। बेटा जीके की क्लास आप अभी आती ना मेरी क्लास 9 बजे बाद में राजस्थान कल्चर की स्टार्ट हो जाएगी, कल्चर के बाद में 10:15 बजे से 11:15 बजे तक हिस्ट्री की क्लास हो रही है। आम खा लो बेटा, आम खाओ। परीक्षण भार कितना होता है? 200 से 250 ग्राम। अब मैं एक बता रहा हूं, एक जो ये मक्का होती है इसके अंदर कल्ले नहीं निकलते, ध्यान रखना। कौन सी फसल है जिसके अंदर, कौन सी खाद्यान्न फसल है जिसके अंदर कल्ले नहीं निकलते? नॉन टिलरिंग प्लांट होता है, इसको बोलते हैं नॉन, नॉन टिलरिंग। ध्यान रखना ये क्वेश्चन, टिलरिंग है, नॉन टिलरिंग प्लांट किस, देखो नॉन टिलरिंग प्लांट, या मैं बोल दूं कल्ले नहीं निकलते, कल्ले नहीं निकलते। कौन कौन सी फसलों में नहीं निकलते? तो तीन फसलें याद रख लेना, कौन सी में नहीं निकलते। एक तो ध्यान रखना मक्का, एक ज्वार और एक बाजरा। कौन कौन सी? मक्का, ज्वार और बाजरा। इनके अंदर क्या होती है? देखो नॉन टिलरिंग प्लांट कहते हैं इसको, कल्ले नहीं निकलते। तो ये चीज भी आप ध्यान रखना, ये चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब मैं बात करूंगा जो एक स्टूडेंट का क्वेश्चन था, पीहू यादव जी का क्वेश्चन था, उसके ऊपर बात करूंगा। तो इसको आप छाप लो दिल और दिमाग में। एक और बता देता हूं इसके साथ साथ में, जो अपन बात कर रहे हैं मक्का, मक्का, बाजरा, ज्वार, बिल्कुल बेटा बिल्कुल राइट आंसर है। तो ये तीनों प्लांट जो होते हैं वो नॉन टिलरिंग प्लांट कहलाते हैं। अगर बात करें दो इंस्टीट्यूट, एक बार इसको उतार लो, उसके बाद में इंस्टीट्यूटों की बात करते हैं। हाँ बेटा, मक्का के दानों में तेल निकलता है, मक्का के दानों में तेल निकलता है। इंपीरियल एग्रो क्लासेज भरतपुर से नमस्कार आप सभी को। इंपीरियल एग्रो क्लासेज के जितने भी श्रोता यहाँ जुड़े हुए हैं और शायद डायरेक्टर सर भी जुड़े हुए हैं, तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद जी। आप भी काका जी बोलने लग गए क्या? अरे मेरे तो उम्र ही क्या हुई, अभी तो तियालीस साल ही तो हुई है, तियालीस साल ही हुई। काका जी की उम्र होती है साठ साल के बाद में। कर चलिए आगे बात कर रहा हूं मैं, आगे बात कर रहा हूं। अब देखो मक्का का, सॉरी पहले इंस्टीट्यूट देख लेते हैं। तो दो इंस्टीट्यूट आपको याद रखना। एक तो आपने नाम सुना होगा अंतरराष्ट्रीय मक्का, अंतरराष्ट्रीय मक्का एवं गेहूं सुधार केंद्र, और इसको बोलते सिमिट, सिमिट। ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। इसकी स्थापना हुई थी 1966 के अंदर। कब हुई थी इसकी स्थापना? 1966 में। और ये जो, ये जो इसका स्थापना की गई, ये की गई थी मैक्सिको। ध्यान रखना मैक्सिको में, मैक्सिको, मैक्सिको के अंदर इसकी स्थापना की अंतरराष्ट्रीय मक्का एवं गेहूं सुधार केंद्र। और वो कहां पर था? वो था वो कहां पर था? मैक्सिको के अंदर। अब देखो राज भारत के अंदर बात करें तो डीएमआर आपने नाम सुना होगा, डीएमआर, डीएमआर नाम सुना होगा, डायरेक्टरेट ऑफ मेज रिसर्च। ध्यान रखना, डायरेक्टरेट ऑफ मेज रिसर्च मतलब अपन बोल सकते हैं इसको गेहूं मक्का अनुसंधान निर्देशालय। ये कहां पर स्थित है? ये कहां पर स्थित है? ये है नई दिल्ली। तो मक्का अनुसंधान निर्देशालय ये कहां पर है? नई दिल्ली, नई दिल्ली। तो इस इंस्टीट्यूट का भी आप नाम याद रखना, मक्का अनुसंधान निर्देशालय कहां? सिमिट मैक्सिको में, बिल्कुल बेटा बिल्कुल। तो ये चीज आप ध्यान रखना। अब मैं बात करूंगा इंपॉर्टेंट मक्का का वर्गीकरण। तो एक बार इसको आप छाप लो अपने दिल और दिमाग में। और अब बात करूंगा वर्गीकरण, और वर्गीकरण से मैं बता रहा हूं 2012 सुपरवाइजर में क्वेश्चन आया था वर्गीकरण से, और वर्गीकरण से फिर 2020-21 में आपको छपने की संभावना है। तो फटाफट आप ले लो एक बार इसको, फटाफट ले लो। अब देखो दिल थाम कर बैठ जाओ, वर्गीकरण की बात कर रहे हैं। तो देखो बुक्सों के अंदर जो जनरली जो वर्गीकरण है मक्का का, वो सात प्रकार का वर्गीकरण है। एक एक वर्गीकरण की बात करेंगे। पहला देखो नाम, कॉमन नाम में लिख देता हूं इधर, इधर इसका बोटनिकल नाम और इधर ये काम क्या आती है। तो पहली है फ्लिंट कॉर्न, ध्यान रखना फ्लिंट कॉर्न। थोड़ा सा मैं बड़ा कर देता हूं इसको यहां से, फ्लिंट कॉर्न। देखो पहली जो मक्का है वो है फ्लिंट कॉर्न। देखो इस मक्का को क्या कहा जाता है? इस मक्का को बोलते हैं, इसका बोटनिकल नेम है जिया मेज इंडुराटा। ध्यान रखना जिया मेज सभी में आएगा, जिया मेज इंडुराटा, ये है मक्का। देखो अब यहां से क्वेश्चन ये आएगा, भारत के अंदर केपी कहार जी करें सर डीएमआर अब लुधियाना पंजाब में हो गया। तो एक बार जितने भी श्रोता, जितने भी श्रोता देखो बिल्कुल गौरी शंकर जी ये बिल्कुल सही कह रहे हैं और इनका जो क्वेश्चन है वो बिल्कुल सही है, वाजिब भी है। देखो डीएमआर अगर लुधियाना पंजाब में हो गया तो इसकी मुझे नॉलेज नहीं है। एक बार आप जो इंटरनेट है आपका गूगल है उस पर डीएमआर सर्च कर ले और इसका अभी थोड़ा सा देख ही लेते हैं। अगर हो गया, एक्सचेंज हो गया, नाम परिवर्तन कर दिया, स्थान परिवर्तन कर दिया, तो हो सकती है ऐसी बात। मैं एक बार मोबाइल में देख लेता हूं, आप ना नो टेंशन रहे बिल्कुल, क्योंकि ये बहुत जरूरी है स्टूडेंट के लिए। मक्का से कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। चालू रखिए आप, आप भी सर्च कर सकते हो directorate of maize, directorate of maize research. बेटा ये पंजाब लुधियाना में हो गया। देखो ये जो है ना मक्का, भारतीय मक्का अनुसंधान संस्थान है बेटा पंजाब लुधियाना में। हाँ बिल्कुल, अभी ये है ना, ये पंजाब लुधियाना कर ले आप अपने।
देखो यहां पर आप कंफ्यूजन होते हो, देखो स्टूडेंट यहां पर पंजाब लुधियाना कर ले आप, नई दिल्ली की जगह। अब देखो यहां पर आप है ना, ये जो डीएमआर है ना, देखो एक इंस्टीट्यूट तो होता है रिसर्च सेंटर, देखो आप कंफ्यूज ना हो, ये लाइन ये है मक्का अनुसंधान निर्देशालय, ये तो होता है डायरेक्टरेट, डायरेक्टरेट, तो ये तो है आपका वर्तमान में भी नई दिल्ली है, ध्यान रखना। निर्देशालय पूछा गया यहां पर, भारतीय मक्का अनुसंधान संस्थान नहीं पूछा, उसमें और इसमें थोड़ा सा डिफरेंट है, ये हेड क्वार्टर है, निर्देशालय डायरेक्टरेट है, तो यहां कंफ्यूज ना हो, ये जो है ये नई दिल्ली इसका राइट आंसर है, तो आप कंफ्यूज ना हो। देखो मक्का अनुसंधान, भारतीय मक्का अनुसंधान संस्थान वो है लुधियाना पंजाब, डायरेक्टरेट पूछा गया है तो नई दिल्ली आप राइट मान सकते। चालू रखे आप एक बार, जो भी स्टूडेंट फालतू के वो कर रहे हैं, हाँ बिल्कुल। अरे तो इसमें कौन सी बड़ी बात हो गई, आपको थोड़ा सा समझने की वो है, कमी है। मैं बता रहा हूं D R, D M R, director of maize research, ये तो है नई दिल्ली के अंदर, और मक्का परियोजना निर्देशालय ये है पंजाब लुधियाना में। भारतीय मक्का अनुसंधान संस्थान वो है लुधियाना के अंदर, तो कंफ्यूज ना हो। आगे बात करें अपन, तो अपन बात कर रहे थे मक्का का वर्गीकरण। तो एक तो होती है फ्लिंट, फ्लिंट मेज, यहां से क्वेश्चन आएगा, जो फ्लिंट कॉर्न होती है इसको बोलते हैं जिया मेज इंडुराटा। ये मक्का भारत में सबसे ज्यादा बोई जाती है। तो क्वेश्चन आएगा भारत में सर्वाधिक बोई जाने वाली मक्का कौन सी है, वो है फ्लिंट मेज। ध्यान रखना भारत में सर्वाधिक, भारत में सर्वाधिक बोई जाती है, बोई जाती है। और ये जो मक्का होती है ये पीली मक्का होती है, आपने देखा होगा पीली मक्का। पीली मक्का कौन सी होती है? वो होती है फ्लिंट मेज, जो भारत में सबसे ज्यादा बोई जाती है। एक हो, एक होती है dent corn. Dent corn, dent का मतलब होता है डेंट कॉर्न, ये होती है डेंट यानी होता है दांत, दांत की तरह, दांत की तरह की क्या होती है मक्का। देखो जो डेंट कॉर्न होती है दांत की, दांत की प्रकार की होती है और इसको बोलते हैं जिया मेज इंडेंटेटा। ध्यान रखना जिया मेज इंडेंटाटा, ये जिया मेज, ये जिया मेज ऐसा कैसा आएगा, जिया मेज इंडेंटाटा। और पूरे विश्व के अंदर सबसे ज्यादा यही मक्का बोई जाती है, विश्व में, विश्व में सर्वाधिक बोई जाने वाली, सर्वाधिक बोई जाने वाली मक्का कौन सी होती है? जिया मेज इंडेंटाटा। और ये जो मक्का होती है लगभग पिचानवे परसेंट क्षेत्रफल में बोई जाती है अमेरिका में। ध्यान रखना, अमेरिका में जितनी भी मक्का बोई जाती है लगभग पिचानवे परसेंट मक्का कौन सी बोई जाती है? जिया मेज इंडेंटाटा। अगर विश्व की आपसे पूछ ले विश्व में कौन सी मक्का का क्षेत्रफल और उत्पादन सबसे ज्यादा है, तो जिया मेज इंडेंटाटा। एक होती है पॉपकॉर्न, एक, एक होती है पॉपकॉर्न, हाँ अजीत जैन जी बिल्कुल यूएसए में बोई जाती है। एक होती है पॉपकॉर्न जो आप खाते हो, पॉपकॉर्न, पॉपकॉर्न। देखो ये जो मक्का होती है इसका जो बॉटनिकल नेम होता है जिया मेज इवर्टा। ध्यान रखना जिया मेज इवर्टा, इवर्टा, जिया मेज इवर्टा। और ये जो मक्का होती है इंपॉर्टेंट, इसके अंदर क्या होता है, इसका जो अंदर का भाग होता है वो बिल्कुल मुलायम होता है और इसके अंदर नमी ज्यादा होती है, इसलिए तो वो फूल जाती है। आप पॉपकॉर्न खाते हो तो वो क्या हो जाती है, फूल जाती है। तो इसका भी आप यह ध्यान रखना कि अंदर से ये मक्का कैसी होती है, मुलायम होती है। इसके अंदर जो स्टार्च पाया जाता है वो भी क्या होता है, मुलायम होता है और इसके अंदर नमी की मात्रा ज्यादा होती है, इसलिए वो क्या हो जाती है, फूल जाती है। एक होती है सॉफ्ट कॉर्न, ध्यान रखना सॉफ्ट कॉर्न, सॉफ्ट कॉर्न, ये जो सॉफ्ट कॉर्न होती है, सॉफ्ट कॉर्न जो मक्का होती है, इस ये भी कैसी होती है, इसका दाना भी मुलायम होता है और इसी को बोलते हैं जिया मेज इमाइलेसिया। ध्यान रखना जिया मेज इमाइलेसिया। अरे दिलकुश मीणा सर ऐप वाला कोर्स तो पूरा होगा, वह भी ऑफलाइन से कम होगा। अरे बेटा ऐप के अंदर पूरा कंप्लीट डाल रखा, बार बार आप कमेंट्स क्यों कर रहे हो?
देखो सॉफ्ट कॉर्न को बोलते हैं जिया मेज इमाइलेसिया, इमाइलेसिया, इमाइलेसिया। अब देखो ये जो मक्का होती है इंपॉर्टेंट है, जो इमाइलेसिया है इसका पूरा का पूरा दाना क्या होता है, सॉफ्ट, बिल्कुल मुलायम होता है। सबसे मुलायम मक्का कौन सी बोई जाती है, वो है सॉफ्ट कॉर्न। और पांचवी मक्का होती है स्वीट कॉर्न, मीठी makka, sweet, sweet corn, sweet corn. और ये होती है मीठी, मीठी मक्का, और इसी को बोलते हैं क्या, जिया मेज सेकेराटा, जिया मेज सेकेराटा, सेकेराटा मतलब स्टार्च, सबसे ज्यादा मीठी मक्का होती है। और यहां से क्वेश्चन आएगा कौन सी मक्का सर्वाधिक डिब्बाबंदी के लिए उपाय उगाई जाती है, डिब्बाबंदी के लिए, ध्यान रखना। तो ये जो मक्का होती है डिब्बाबंदी के लिए, डिब्बाबंदी के लिए उपयुक्त, लिए उपयुक्त, उपयुक्त मक्का कौन सी है, वो है स्वीट कॉर्न, या इसको बोल दो जिया मेज सेकेराटा। और सेकंड लास्ट है वैक्सी कॉर्न, वैक्सी कॉर्न, वैक्सी कॉर्न। और इस मक्का का जो बॉटनिकल नेम होगा वो क्या होगा, जिया मेज, जिया मेज सेरोटिना, जिया मेज सेरोटिना, ध्यान रखना, सेरोटिना, जिया मेज सेरोटिना। और ये जो मक्का होगी इसका दाना होता है, जो मोम होती है ना, मोम, मोम की भांति दाना होता है। वैक्सी, वैक्स करते हैं अपन, कोई भी आपने देखा होगा बाजार के अंदर इतने फ्रूट आते हैं उनके अंदर वैक्स, वैक्स करी हुई होती है। वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन या वैक्सीन लगाना नहीं, उन जो भी फ्रूट आते हैं आपने देखा होगा टमाटर, सेब, ये बिल्कुल चमकते हैं, चमकते हैं, उसके ऊपर मोम की परत लगाई होती है, मोम की परत लगाई हुई होती है। तो ये जो इस मक्का जो होती है इसका नाम है वैक्सीकॉर्न। इसका जो दाना होता है मोम की तरह दाना होता है, मोम की तरह दाना होता है। और लास्ट एंड फाइनल है वैक्सीकॉर्न, सॉरी पॉड कॉर्न, एक बच गई पॉड कॉर्न, पॉड कॉर्न, बिल्कुल पॉड कॉर्न। और इस पॉड कॉर्न को बोलते हैं जिया मेज ट्यूनिकाटा, ट्यूनी, ट्यून बचती है, ट्यूनिकाटा, ट्यूनिकाटा, ट्यूनिकाटा। और इस मक्का की जो अभी वर्तमान में प्राचीन किस्म की मक्का इसी को कहा जाता है। तो क्वेश्चन आ जाए प्राचीन किस्म की मक्का किस मक्का को कहा जाता है, तो वो है पॉडकोर, या फिर बोल दो आप जियामेज ट्यूनिकाटा, प्राचीन किस्म की मक्का। ठीक है, तो एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, उसके बाद में अपन बात करेंगे आगे। अरे किसी को कोई समस्या हो तो मेरे क्लास खत्म होने के बाद नंबरों पे कमेंट्स कर दे। अभी पढ़ाई कर रहे हो आप, सिर्फ पढ़ाई में ध्यान रखो। अगर किसी का फालतू का कमेंट्स आया तो मैं ये ऐप के बारे में, ये आर्यन में सबको ब्लॉक कर रहा हूं अभी। किसी को कोई समस्या हो तो मेरे पर्सनल नंबरों पे आप फोन करें ना क्लास खत्म होने के बाद। अभी पढ़ रहे हो आप तो पढ़ाई की ही बात करें। ये गोकुलपुरा फागी, मैं फागी का रह गया इसलिए थोड़ा सा तेरे को रियायत दे रहा हूं। संजय जी कृपया फालतू के कमेंट्स ना करें, अन्यथा आपको ब्लॉक किया जा सकता अभी। अब देखो वेराइटियों की बात करेंगे अपन किसमें, देखो देखो बात करेंगे अपन वेराइटियों की। अब आपने एक नाम सुना होगा, वेराइटियों की अपन बाद में बात करेंगे, पहले एक चीज आपने नाम सुना होगा एच क्यू पी एम, नाम सुना होगा एच क्यू पी एम। ये नाम बहुत ही मक्का जब भी आप पढ़ोगे तो ये नाम आपके बहुत ही कॉमन नाम है। इसको बोलते हैं हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज। क्या बोलते हैं? हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज। अब देखो जिसको ये समझ में आ गया, जिसको ये समझ में आ गया उसका एक क्वेश्चन आपका राइट होगा। देखो इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, इस क्वेश्चन को आप ध्यान से समझना। अगर किसी का फालतू में कमेंट्स आ गया तो मैं रियल बता रहा हूं, आज मैं सबको ब्लॉक कर दूंगा।
एक भी स्टूडेंट को मैं, मेरी क्लास खत्म होने के बाद मैं आपके कमेंट्स पढ़ूंगा, किसी के अगर फालतू के कमेंट्स आए हुए हैं तो सबको मैं ब्लॉक करूंगा, चाहे वो ऐप के बारे में पूछ रहा है, चाहे क्लास के बारे में पूछ रहा है, कुछ भी पूछ रहा है। सिर्फ आपको क्वेश्चन पूछने लाइव के दौरान तो सिर्फ मक्का पढ़ रहे हो, मक्का के बारे में ही पूछा करो। हाई क्वालिटी प्रोटीन, देखो प्रोटीन मेज, अब ये है क्या, देखो मैंने आपको एक चीज बताई थी, जो मक्का होती है इसके अंदर दो अमीनो अम्ल पाए जाते हैं, आपको बताया था, और वो सॉरी अनुपस्थित होते हैं। कौन कौन से होते हैं? लाइसिन और ट्रिप्टोफेन, लाइसिन और इसके साथ साथ में ट्रिप्नो, ट्रिप्टोफेन। ये जो दो अम्ल होते हैं, अमीनो अम्ल होते हैं, लाइसिन और ट्रिप्टोफेन, ध्यान रखना ये दोनों क्या होते हैं, मक्का के अंदर अनुपस्थित होते हैं। ये यहां तक तो किसी को समझ में नहीं है। तो इसकी अनुपस्थिति के कारण क्या होता है, प्रोटीन की जो मक्का की जो गुणवत्ता होती है, क्वालिटी होती है, वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो इसी को मद्देनजर रखते हुए लाइसिन और ट्रिप्टोफेन की उपस्थिति को बढ़ाने के लिए अपने साइंटिस्ट से, उन साइंटिस्टों ने क्या किया, मक्का की ऐसी वेराइटियां डेवलप की जिससे इसकी क्वालिटी को और इंप्रूव हो जा सके, उसकी गुणवत्ता को कम नहीं होकर अधिक गुणवत्ता वाली मक्का तैयार की जाए। वही था हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज। मक्का की प्रोटीन कहलाती है जीन, और मक्का की प्रोटीन में लाइसिन और ट्रिप्टोफैन अमीनो अम्ल की कम अनुपस्थिति क्या होती है, बिल्कुल कम। अब देखो, अब मैं बात बता रहा हूं, दो साइंटिस्ट कौन थे जिन्होंने हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज का निर्माण किया, और उनका नाम याद रख लेना एस के वल्स वसल, एस के वसल, ध्यान रखना एस के वसल, वसल। एक तो ये साइंटिस्ट था एस के वसल, अगर जिसके दिमाग में याद हो गया वो बहुत ही मतलब खुशनसीब होगा और उसका एक ही क्वेश्चन सही होगा। और एक साइंटिस्ट का नाम था ई विलेगस, ध्यान रखना ई विलेगस, ई विलेगस, ई विलेगस। इन दोनों साइंटिस्टों ने क्या किया था, सबसे पहले हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज का निर्माण किया था। और इन दोनों ने कहां किया था, इन दोनों ने किया था, मैंने बताया था सिमिटी। इन दोनों ने कहां निर्माण किया, सिमिटी। और सिमिटी कहां पर है, मैक्सिको। कहां पर है, मैक्सिको। कहां पर है, मैक्सिको, मैक्सिको। इन दोनों ने निर्माण किया कहां पर, मैक्सिको में। तो क्वेश्चन आएगा high I H Q P M का निर्माण एस के वसल और ई विगेसन ने सिमिटी मैक्सिको के अंदर क्या किया था, हाई क्वालिटी प्रोटीन का क्या किया था, निर्माण किया था। और इन्होंने ही, दोनों साइंटिस्टों ने जो मैंने बताया था प्रोटीन ओपेक टू, ध्यान रखना ओपेक टू, ओपेक टू, मक्का की प्रोटीन में ओपेक टू, इस प्रोटीन ओपेक टू का सबसे पहले प्रयोग किया था। हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज निर्माण करने के लिए इन्होंने क्या किया था, ओपेक टू क्या लिया था, वो जीन लिया था। सबसे पहले ओपेक टू जीन का प्रयोग, जीन का प्रयोग को किसने किया था, साइंटिस्टों के नाम याद रखना, एस के वसल और ई विगेलस। अब देखो ये इन्होंने क्या किया, हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज में क्या कर दिया, इस ओपेक टू का क्या किया, जीन को डाला गया। इससे क्या हुआ, इसके अंदर जो अमीनो अम्ल होता मक्का के अंदर ट्रिप्टोफैन और लाइसिन, वो बढ़ गया, मक्का की प्रोटीन की गुणवत्ता बढ़ गई और प्रोटीन की मात्रा मैंने बताया था दस परसेंट होती है, तो इस मक्का में प्रोटीन की मात्रा, प्रोटीन की मात्रा कितनी हो गई, प्रोटीन की मात्रा हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज में प्रोटीन की मात्रा कितनी हो गई, सोलह परसेंट। देखो प्रोटीन की मात्रा कितनी हो गई, सोलह परसेंट। क्वेश्चन आएगा, मक्का में प्रोटीन होती है दस परसेंट, लेकिन हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज में प्रोटीन की मात्रा कितनी होती है, सोलह परसेंट। और सोलह परसेंट इसलिए बढ़ गई क्योंकि लाइसिन और ट्रिप्टोफैन क्या होती है, अनुपस्थित होती है सामान्य जो मक्का होती है, लेकिन इन्होंने हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज का निर्माण कर दिया। और कौन सा जीन डाला, ओपेक टू। ओपेक टू जीन डालकर क्या कर दिया, हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज कर दिया। और उस मक्का में कितनी मात्रा होगी प्रोटीन की मात्रा, सोलह परसेंट। और ये दोनों साइंटिस्ट कौन थे, एस के वसल और ओपेक टू। सर मक्का लगातार खाने से गंजापन हो जाता क्या? बेटा गंजापन तो वैसे भी हो सकता है, गंजापन मक्का से ही नहीं होता बेटा। गंजापन तो मान लो कोई लड़की झूठी कसम खा जाए आपके सिर पर हाथ रख के तो भी गंजापन हो सकता है। देख मेरे थोड़े थोड़े बाल उठने लगे, दो दो चार चार बाल डेली उगने लगे, पता नहीं किसने कसम खाई थी और वो भी झूठी कसम। और लड़कियां तो हमेशा कसम जो भी खाती है वो हमेशा झूठी कसम ही खाती है। तो आप कभी भी भरोसा ना करें, कभी भी अपने सिर पर हाथ रखकर कसम ना खिलाए। तो ध्यान रखना प्रोटीन जो होती है, प्रोटीन की मात्रा कितनी होगी, सोलह परसेंट। अब देखो मैं एक क्वेश्चन बता रहा हूं और मैं कह रहा हूं करोड़ों रुपए का क्वेश्चन है, वो जिंदगी बर्बाद कर जाएगा। ये जो साइंटिस्ट था, देखो इस साइंटिस्ट को मैं रेड पेन से लिख रहा हूं और मैं कह रहा हूं आपकी जो आपके सोने की जो है ना, मतलब ताक वाक रही है, कुछ भी मान लो आप जहां भी सोते हो इस लाइन को अब लिख देना। उस जब भी आप सो सामने आपके सामने एक ही चीज हो और वो कौन सी चीज हो, इस एस के वसल, इसका नाम याद रख लेना, अपने किसी का नाम भूल जाना आप। देखो देखो आप हंसने की बात नहीं है, इस एस के वसल का नाम याद रख लेना, एस के वसल। मैं एक लिख देता हूं, एक करोड़ का पर्सन, एक करोड़ का पर्सन।
देखो लिख दिया हूं, पहले बता रहा हूं, बिल्कुल लिख दिया हूं। देखो राज मीणा जी ने राइट आंसर दे दिया। और इस एस के वसल ने हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज का निर्माण करने की वजह से इसको सन 2002 में पूरे संसार का सबसे बड़ा पुरस्कार विश्व खाद्य पुरस्कार दिया गया। किसको दिया गया? एस के वसल। अरे एग्रीकल्चर सेक्टर का वर्ल्ड का देखो, सोचो, हाई क्वालिटी प्रोटीन तैयार करने में कौन सी जीन ली गई? ओपेक टू। कौन सी जीन ली गई? ओपेक टू। और इस एस के वसल को दो हज़ार दो, दो हज़ार में, सन 2000 में विश्व खाद्य पुरस्कार, विश्व खाद्य पुरस्कार, खाद्य पुरस्कार पुरस्कार से क्या किया गया? सम्मानित किया गया। करोड़ों रुपए का क्वेश्चन है, भगवान के कसम, विश्व खाद्य पुरस्कार। देखो केदार वर्मा जी कह रहा ये लड़कियां रियल में झूठी होती। बेटा रियल में नहीं, वास्तविकता में। कभी बेटा भरोसा मत करना, मैं कर रहा हूं रे। ये तो आज तेरे को आज पता लग रहा है क्या बेटा? ये तो तू गलत सोच रहा है। अगर तू जिस बाहों में जी रहा ना वो मत जी बेटा। देखो एस के वसल को सन 2000 में विश्व खाद्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया। क्यों किया गया? क्योंकि इसने हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज का क्या किया था? निर्माण किया था। आगे होगी समझ में। अब मैं एक लास्ट क्वेश्चन बता देता हूं, फिर मैं क्या करता हूं, फिर दूसरे टाइप का क्वेश्चन बताता हूं। इस जो लाइस जो था हाई क्वालिटी प्रोटीन, एक पीहू यादव जी एक क्वेश्चन लिख रहे थे हाई क्वालिटी प्रोटीन, तो दो वेराइटी आपको याद रखनी है, एच क्यू पी एम वन और एच क्यू पी एम फाइव। देखो हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज की वेराइटियां मैं रेड पेन से लिख रहा हूं, ये भी अभी लिख देता हूं यहीं पे एच क्यू पी। देखो एच क्यू पी एम एक और पांच, ये दो वेराइटी है। तो हाई क्वालिटी प्रोटीन मेज की क्या होती है? ये दो क्वालिटी। कन्या सेनी जी कह रहे लड़कियां इतनी बुरी नहीं होती। बेटा बुरी तो मैंने बताया नहीं, बुरी तो मैं बता ही नहीं सकता, मैंने तो सिर्फ ये कहा भाई झूठी होती है, क्योंकि मैंने प्रैक्टिकली अपनाया। मेरे आज सिर के जो बाल उड़ रहे हैं, दो दो तीन तीन बाल डेली उड़ रहे हैं, तो उसका रीजन यही है। तो ध्यान रखना, लड़के कौन से भले महान है, झूठे एक नंबर के। बेटा वो लड़का कभी भी झूठ नहीं बोलेगा, चाहे अपना गला कटा लेगा, लेकिन कभी झूठ नहीं बोलता। अब रियल केस में निन्यानवे परसेंट स्टूडेंट जो लड़के होते हैं वो कभी झूठ नहीं बोलते, अपने पूरी दिल की बात सामने कर देते हैं, चाहे गर्दन कटे चाहे कुछ भी कटे, कभी झूठे नहीं है। मैं कभी नहीं मानता। कुछ मजबूरियां ऐसी हो जाती है, फांसी लगने का काम हो तो झूठ बोल देते, कोई पैसे मांगने वाला हो ना उससे झूठ बोल देते, बाकी तो कभी झूठ नहीं बोलते।
तो देखो ये दो वेराइटियां आपको याद रखना है, एच क्यू पी एम वन और एच क्यू पी एम पांच। और इसके अलावा दो वेराइटियां और याद रख लेना, अभी बताया था शक्तिमान फर्स्ट और शक्तिमान सेकंड, ये दो चार वेराइटियां, शक्ति, शक्तिमान फर्स्ट और शक्तिमान सेकंड। देखो मैं फिर बता रहा हूं, हाई क्वालिटी प्रोटीन maize की चार वेराइटियां, और मैं कह रहा हूं चारों, चारों वेराइटियों में से एक वेराइटी आपको एग्जाम में छप सकती है। तो ये थी हाई क्वालिटी प्रोटीन maize, आगे होगी समझ में। अब मैं आपको बात करूंगा दूसरी वेराइटियां, तो एक बार ले लो आप इसका स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद में अपन बात करेंगे नेक्स्ट। शक्तिमान फर्स्ट और शक्तिमान सेकंड, सही है बिल्कुल। चलो देखो एच क्यू पी एम में आप समझ गए होंगे। देखो थोड़ा सा टाइम कम है, अब मैं बात करूंगा, एक आपने नाम सुना होगा, मतलब आपने नाम सुना होगा संकुल मक्का। क्वेश्चन आएगा संकुल मक्का, संकुल किसमें? देखो एच क्यू पी एम का अपने चार वेराइटियां देखी, संकुल किसमें, इनको बोलते हैं कंपोजिटिव वेराइटी। ये तो आपने नाम सुना होगा जनरली। अब इनका क्या होता है, देखो संकुल किस्में होती क्या है, संकुल किस्में क्या होती है, मैं दो वेराइटियां बनाता हूं यहां, देखो दो वेराइटियां। आपने एक नाम सुना होगा संकर, देखो फालतू के कमेंट्स मत करो। संकर किस्में, संकर किस्में तो क्या होती है, देखो बहुत से छोटे बच्चे नहीं जानते संकुल किस्में क्या होती है, बीएससी एमएससी वाले जान जाएंगे। संकर किस्में क्या होती है, ये दो वेराइटियां, इन दोनों का संकरण कराएंगे और जो तीसरी वेराइटी डेवलप होगी उनका बच्चा होगा, वो क्या होगा, उनके अंदर दोनों के क्या आ जाएंगे, गुण आ जाएंगे। तो ये तो हो गई संकर किस्में, मतलब दो वेराइटियों का क्रॉस कराकर जो नई वेराइटी डेवलप होगी उसको क्या बोलेंगे, संकर किस्में। ये तो अपनी लगभग लगभग सभी वेराइटियों में, लेकिन संकुल किस्में क्या आती है, मक्का के अंदर ही आती है ज्यादातर, ज्यादातर जो किस्में है मक्का के अंदर।
देखो अब ये है क्या संकुल किस्में, इसमें क्या करते हैं, आपने देखा होगा ये जो केंद्रक होता है, ये मैं बना दिया केंद्रक, एक तो वेराइटी ये है और इस वेराइटी का केंद्रक भी ये है, ये तो आपने समझे समझा होगा। तो इसके अंदर क्या होता है, अब तीसरी जो वेराइटी डेवलप होगी, तीसरी वेराइटी जो डेवलप होगी वो होगी संकुल। अब कैसे होगी, इनके अंदर क्या होती है, ये हो गया केंद्रक, ये तो मान गए आप केंद्रक, और इनके अंदर जो बाहर जो होता है पदार्थ होता है वो आप जानते हो क्या होता है, कोशिका द्रव्य। क्या हो गया, कोशिका द्रव्य, ये कोशिका द्रव्य, ये समझ लिए आप। संकुल किस्में देखो, इधर देखो, संकुल किस्में क्या होगी, ये केंद्रक और ये क्या हो गया कोशिका द्रव्य, दोनों वेराइटी को, इन दोनों वेराइटियों का क्या करेंगे अपन, कोशिका द्रव्य लेंगे। देखो दोनों वेराइटियों क्या लेंगे, कोशिका द्रव्य लेंगे। देखो कोशिका द्रव्य ले लिया, लेकिन एक वेराइटी का क्या लेंगे, केंद्रक भी लेंगे। एक वेराइटी का तो केंद्रक भी लेंगे और दोनों वेराइटियों क्या लेंगे, कोशिका द्रव्य लेंगे। उससे जो तैयार होगी वो कौन सी किस्म होगी, संकुल किस्म। कौन सी, संकुल किस्म। देखो नहीं समझे, अरे इधर देखो बेटा पीयू, मेरे को इंग्लिश नहीं आती है, इंग्लिश में मत लिखा करो, हिंदी में कोशिश ये करो ना, सब चीजें हिंदी में लिखा करो, हिंदी में अच्छी तरह समझा सकता हूँ। देखो अगर ये Pre - PG क्लास होती तो मैं इसका आंसर भी देता, इंग्लिश में बोलेंगे अभी तो बच्चे ही नहीं समझ पाएंगे, इंग्लिश मेरी वैसे ही ज़्यादा अच्छी है। तो देखो संकुल किस्में क्या होती है, पहले संकर किस्में देखो, संकर किस्मों में दो वेराइटियां लेते हैं, इन दोनों के मध्य क्रॉस कराया जाता है और जो वेराइटी तैयार होगी वो क्या होगी, संकर किस्म। जो संकुल किस्में होती है, दो किस्में होती है, तो दोनों किस्मों से कोशिका द्रव्य लिया जाता है और एक किस्म का क्या लिया जाता है, केंद्रक लिया जाता है। जो तैयार होगी वेराइटी वो कौन सी होगी, संकुल, संकुल किस्में। अब संकुल किस्मों में क्या होती है, लाइसिन है अधिक होती है, लाइसिन की मात्रा अधिक होगी। अब मैं यहां से एक क्वेश्चन पूछता हूं, इसकी दो वेराइटी आपको याद रखनी है, प्रोटीना, ध्यान रखना, प्रोटीना, शक्ति और रत्ना, तीन वेराइटियां संकुल मक्का की, प्रोटीना, रत्ना, ये दोनों वेराइटियां तो खूब बार पूछी हुई है, प्रोटीना, रत्ना और शक्ति, शक्ति, ये तीन वेराइटियां याद रखना संकुल किस्में, मक्का की संकुल किस्म है। देखो आगे होगी समझ में आपको, तो ये था संकुल किस्में। अब एक बार इसको उतार लो, फिर अपन बात करेंगे कुछ टेक्निक की। बहुत ही अच्छी टेक्निक है और पांच मिनट और पढ़ेंगे अपन, और पांच मिनट में अपना एक क्वेश्चन हो जाएगा तैयार। तो उतार लीजिए आप फटाफट। आज पूरी मक्का पढ़ाऊंगा, टेंशन मत लो। फटाफट वीडियो को लाइक भी करते चलिए और शेयर करना ना भूलिए, और भी बच्चों को जोड़ सकते हो आप। आज मैं मक्का पूरी पढ़ा के तैयार रखूंगा, टेंशन मत लो आप। उतार लिया होगा। अब आगे बढ़ते हैं अपन, नेक्स्ट की बात करते हैं। तो आपने नाम सुना होगा, देखो अब जो भी टॉपिक चलेगा उस टॉपिक में से एक क्वेश्चन आपको मिल सकता है, तो आप मजाक में ना लीजिए इस टॉपिक को। नाम सुना होगा आपने संकर किस्में, मैंने बात कर ली हाई क्वालिटी प्रोटीन maize की, संकुल किस्मों की, और अब बात करूंगा मैं संकर किस्मों की। संकर किस्में, अरे अभी अपन वेराइटियां नहीं पढ़ रहे हैं, वेराइटियां तो आगे पढ़ेंगे, मैं बेसिक बेसिक बात बता रहा हूं वेराइटियों की। संकर किस्में अगर आपसे पूछ ले विश्व में सबसे पहले संकर मक्का पर कार्य कहां किया गया, तो क्वेश्चन आ सकता है विश्व में सर्वप्रथम संकर मक्का पर कार्य, संकर मक्का पर कार्य पर कार्य तो यह किया गया था लालाओ 1921 में, और कहां किया गया था? सॉरी अमेरिका में। कहां किया गया था? अमेरिका में। सबसे पहले अमेरिका में संकर मक्का के ऊपर क्या किया गया? कार्य किया गया। संतोष जी बेटा, तो आप जो बता रही हो एक शायरी सुना दो एएसपी बेटा, शायरी नहीं आती है, मोटिवेशनल तेरे लिए मैं सुना सकता हूं कि यही जज्बा रहा, देखो ढाई सौ बच्चे जुड़े हुए हैं, कि यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा, कि यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकले। भूल गया दिमाग है। देखो संकर मक्का पर सबसे पहले सबसे पहले 1921 में कहां कार्य किया गया? वो किया गया था अमेरिका में। अगर आपसे भारत में पूछ ले कि भारत में संकर मक्का पर सबसे पहले कार्य कहां किया गया, तो भारत में सर्वप्रथम, भारत में सर्वप्रथम बेटा याद आ गया वापस, तो ध्यान रखना कि यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा। अरे बंजर जमीन हुई तो क्या हुआ, यहीं से जल वापस निकलेगा। अरे ना हो मायूस ना हो घबरा अंधेरे में मेरे साथी, कि ना हो मायूस ना घबरा अंधेरे में मेरे साथी, इन्हीं इन्हीं रातों में के दामन में तो सुनहरा कल भी निकलेगा। दोबारा सुना रहा हूं, जमा नहीं जब नहीं, कि यही जज्बा रहा मुश्किलों का हल भी निकलेगा, कि यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा। बंजर बंजर जमीन हुई तो क्या हुआ, वहीं से तो जल निकलेगा। अरे ना हो मायूस ना हो घबरा अंधेरे से मेरे साथी, इन्हीं रातों के दामन से तो सुनहरा कल भी निकलेगा। फटाफट आजा। तो भारत में सबसे पहले, भारत में सर्वप्रथम संकर मक्का पर कार्य कब किया गया? तो लाला ध्यान रखना उन्नीस सौ चौवन। भारत में सर्वप्रथम मक्का पर, संकर मक्का पर कार्य कब प्रारंभ किया गया? उन्नीस सौ चौवन में। और एक आपको एक कंपनी बता रहा हूं, एक फाउंडेशन बता रहा हूं, उस फाउंडेशन का नाम था रॉक केलर। ध्यान रखना Rockefeller, Rockefeller, Keller foundation, foundation, Rockefeller foundation. इस फाउंडेशन ने सबसे पहले भारत में संकर मक्का पर कार्य प्रारंभ किया गया था। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज थी जो मैंने आपको बता दी। अब इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज, इसको उतार लो, फिर मैं पूरा पेज भरूंगा, उस पेज को आप देखो। तो उतार लिया होगा आपने। अब मैं बात करूंगा इस संकर मक्का की तकनीकी क्या क्या है। देखो संकर मक्का अगर बात करें, संकर मक्का टॉपिक डाल सकते हो आप, संकर मक्का उत्पादन, उत्पादन की तकनीकी, तकनीकी ध्यान रखना। आज मेरा पेन चल रहा, ढाई घंटे लूंगा कंप्लीट क्लास और पूरी मक्का पढ़ाऊंगा। तो संकर मक्का उत्पादन की तीन तकनीकी है। एक पहली है एकल संकर, एकल संकर तकनीकी, सॉरी जीन आएगा, एकल जीन, एकल संकर मतलब कह सकते हैं सिंगल क्रॉस टेक्निक, इसको बोलते हैं सिंगल क्रॉस टेक्निक तकनीकी। अब देखो यहां से एक ही जीन के साथ क्या कराया जाता है, क्रॉस कराया जाता है। अब यहां से क्वेश्चन आएगा, सबसे पहले संकर, एकल संकर तकनीकी का प्रयोग किसने किया गया था? तो सबसे पहले बात करें अपन उन्नीस सौ दस, एक स्टूडेंट का कमेंट्स भी आ रहा था, पहले ही बता दिया था, उन्नीस सौ दस के अंदर दो साइंटिस्ट थे, ई एम ईस्ट, ध्यान रखना नाम याद रखना, E M East, E M East, और इसी का एक और साथी था, ध्यान रखना इसी का साथी था जी एच सल। क्या नाम था? G H Hull, G H Hull, इन दोनों ने इन दोनों ने क्या किया था, सबसे पहले एकल संकर तकनीकी और उसका प्रयोग किया गया था। इसने तो किया था चीन में और इसने कहां किया था, जीएच जो सल था उसने किया था अमेरिका में। ध्यान रखना, इसने किया गया था यूएसए, यूएसए बोल दो या यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। एकल संकर तकनीकी का विकास सबसे पहले 1910 में ई एम ईस्ट और इसके साथ में जीएस सल ने कहां किया गया था, चीन और यूएसए में इसका प्रयोग किया गया था। और ध्यान रखना, सबसे पहले परिकल्पना किसने दी थी एकल संकर तकनीकी की, जीएच सल और ईएम ईस्ट। आगे अब द्विसंकरण तकनीक, ये संकरण अब देखो अगर चीन में हो गया तो अपने भारत का भी नंबर आएगा। भारत की बात करें तो 1920, देखो 1910 और 1920 कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, 10 साल अपन पुराने हो गए। तो यहाँ का एक साइंटिस्ट था भारत में डीएफ जोन्स, ध्यान रखना डीएफ, डीएफ जोन्स। अरे मैं कह रहा हूं रे मेरे कालू दोड़ू पीलू लालू सब ध्यान लेना, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे अब सुपरवाइजर में। एकल संकर तकनीकी की परिकल्पना किस वैज्ञानिक ने दी, और यहां पर ये तीन चार वैज्ञानिक आ जाएंगे, हवा निकल जाएगी, हवा निकल जाएगी। ध्यान रखना एक एक कील संकर मक्का, ये मक्का है इसका नाम। ढाई घंटे की क्लास है, ढाई घंटे में ही ये क्वेश्चन अपन को याद करना है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्रॉप है, तो आप इजी मत लेना। चार बार क्वेश्चन आ चुका, चारों बार, चारों सुपरवाइजरों में एक एक क्वेश्चन मक्का का। फीस कितनी है रवि पवन जी? ग्यारह सौ रुपये, कुछ भी नहीं रखी है, इतनी सस्ती फीस रखी गई है कि कोई हर कोई ले लेता है। अगर आपने अभी भी ऐप डाउनलोड नहीं किया तो ASP Coaching Jaipur अभी उठाओ आप मोबाइल और प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो, आज ही डाउनलोड कर लो, शुभ काम में देरी काहे की, कर लो और फटाफट पेमेंट भी आप वहीं ऐप के ऊपर ही कर सकते हो। आपकी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा ASP Coaching Jaipur. स्टूडेंट गलती कर देते हैं, पूरा नाम नहीं डालते हैं प्ले स्टोर पर, ASP Coaching Jaipur पूरा नाम डालिए करो आप। और मैंने अभी आपको ऐप अगर डाउनलोड नहीं किया तो मैंने ऐप की भी लिंक आपको व्हाट्सएप कर दी है, ये मैंने पिन कर दिया मैसेज को, तो आप वहां से भी क्या कर सकते हो, ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो डाउनलोड करके अभी फटाफट कर दो पेमेंट, ताकि आपको कंप्लीट क्लासें देखने को मिल सके। अब मैं बात कर रहा था, मैं बात कर रहा था द्विसंकरण तकनीकी की। तो सबसे पहले एक साइंटिस्ट था, उसका नाम था 1920 डी एफ जोन्स। इसने क्या किया था, इस जो ये विधि थी, ये टेक्निक थी द्विसंकरण तकनीकी, इसका विकास कहां किया गया था, भारत में किया गया था। ध्यान रखना, भारत में डी एफ जोन्स ने सबसे पहले कहां किया था, भारत में। अब यहां से क्वेश्चन ये पूछा हुआ है, भारत में द्विसंकरण तकनीकी का विकास, तो ये जो विकास था भारत में किया गया था। भारत में सबसे ज्यादा क्वेश्चन देख, देख मेरी बात सुन भाई, भाई सुन, क्वेश्चन यही आएगा, मैडम पेपर बनाएगी, क्वेश्चन आएगा लालाओ ये द्विसंकरण तकनीकी का प्रयोग भारत में किस तकनीकी का, भारत में संकर मक्का उत्पादन करने की किस तकनीकी का प्रयोग सर्वाधिक किया जाता है, तो कौन सी है, द्विसंकरण तकनीकी। तो मैं लिख सकता हूं भारत में, भारत में इस तकनीकी का, इस तकनीकी का प्रयोग सर्वाधिक किया जाता है, सर्वाधिक किया जाता है, ध्यान रखना सर्वाधिक किया जाता है इस तकनीकी का उपयोग। अगर पूछ ले कि कौन सी किस्म में भारत में सबसे पहले इस, इस तकनीकी का विकास किया गया था, तो नाम सुना होगा गंगा, गंगा, गंगा फर्स्ट, गंगा फर्स्ट पे सबसे ज्यादा इसका पहले, सबसे पहले इसका प्रयोग किया गया था। अगर क्वेश्चन आ जाए दूसरी, तो गंगा 101 भी है, डक्कन भी है, रणजीत भी है, गंगा 101, डक्कन, रणजीत, तो ये जितने भी वेराइटियां हैं ये द्विसंकरण तकनीकी से क्या की गई है, विकसित की गई है। बिल्कुल बिल्कुल सबका गाना भी आपने सुना होगा, राम तेरी गंगा मेली हो गई, पापियों के पाप धोते धोते, बहुत ही फेवरेट फिल्म थी। और उस फिल्म के अंदर जो अभिनेत्री का रोल था, इतनी परिस्थितियां, उसकी जो परिस्थितियां थी कितनी खतरनाक थी, लेकिन आपको पता है वो फिल्म देखने के बाद बिल्कुल आपका जो माइंड है बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा। वैसे आपका खराब ही रहता है ज्यादातर, तो वो फिल्म आप जरूर देख सकते हो, राम तेरी गंगा मैली होगी, बहुत ही फेवरेट गाना था। तो देखो ये तकनीकी। अब मैं बात कर लेता हूं तीसरी, त्रिपथ संकरण तकनीकी। देखो नाम आपने सुना होगा, ट्रिपल क्रॉस बोल दो आप, त्रिपथ, त्रिपथ, त्रिपथ संकरण तकनीकी। देखो नाम सुना होगा, नाम त्रिपथ, triple cross technique, triple cross technique, और ये सबसे टॉप टेक्निक है। इसके अंदर क्या करते रहे लाला वो, देखो अभी तो सही है दिमाग, बिल्कुल बिल्कुल सुरजीत जी दिमाग सही है, दिमाग अगर आपका सही है तो अब ये भी समझ में आ जाएगा त्रिपथ संकरण तकनीकी, ये जल्दी सी समझ में नहीं आएगा। इसके अंदर क्या करते हैं, इसके अंदर लेते हैं, अगर मैं बात करूं तो कोई वेराइटी है ए, इस वेराइटी का नाम है ए, किसी का है बी, इन दोनों के मध्य क्या कराएंगे अपन, क्रॉस कराएंगे। देखो त्रिपथ संकरण तकनीकी क्या होती है, देखो इसके और इसके मध्य, इन दोनों के मध्य क्रॉस कराएंगे तो तीसरी जो टेक्निक होगी, तीसरी जो वेराइटी प्राप्त होगी, ये हो गया संकरण। दो में क्या कराएंगे, दो जीनों के मध्य कराएंगे दोनों वेराइटी के, इसमें तीन कैसे लेंगे, अरे एक तो लेंगे ए और बी, इससे जो पैदा होगी, इससे जो पैदा होगी वेराइटी ये त्रिपथ नहीं होगी। इसके बाद में एक और जो मतलब ओपन फील्ड के अंदर बोलते हैं ना, उससे और करवाएंगे तो वो होगी त्रिपथ। और इसकी वेराइटी आपसे पूछी जा सकती है त्रिपथ, त्रिपथ संकरण तकनीकी, मतलब कह सकते हो इसमें एकल संकर होता है, एकल संकर की किसी भी तीसरी ओपन पोलेनाइड किस्म के साथ क्या करते हैं, पोलिनेटेड जो वेराइटी होती है उसके साथ क्या करवाया जाता है, क्रॉस करवाया जाता है। मतलब ए और बी के बीच क्रॉस के अलावा तीसरी जो ओपन पोलिनेटेड जो वेराइटी होती है मतलब उसी के साथ क्या करवाया जाता है, क्रॉस करवाया जाता है। लेकिन यहां से क्या होता है, मीनाक्षी जांगीर सर ऐप पर वाले वीडियो नहीं है सर, आप मेरे कमेंट्स को देखो प्लीज सर, रिप्लाई दे दो, मेरा कमेंट तो देखो। बेटा क्या नहीं है, समझ में नहीं आ रहा। ऐप पर यूट्यूब वाले वीडियो, बेटा यूट्यूब वाले वीडियो भी डले हुए हैं ऐप के ऊपर, ऐसी बात नहीं है। आप मेरी जो लाइव क्लास खत्म होने के बाद आप फोन पे ही बात करें। तकनीकी त्रिपथ संकरण तकनीक, इसकी जो वेराइटियां हैं देखो यहां पर आ रही है गंगा फर्स्ट, तो इसकी आएगी गंगा सेकंड। गंगा सेकंड जो वेराइटी है, गंगा फर्स्ट में और गंगा सेकंड में कंफ्यूज मत होना। गंगा फर्स्ट है द्विसंकरण तकनीकी, गंगा सेकंड है किसकी, त्रिपथ की। गंगा चार, गंगा चार ये भी किसकी है, त्रिपथ की। और एक और variety high starch, high starch नाम सुन लेना, हाई स्टार्च, ये भी किसकी है, ये त्रिपथ की है। तो ये थी। अब आप बात करूंगा मैं वेराइटियों की, किस्मों की बात करूंगा। तो एक बार इसको ले लो आप स्क्रीनशॉट और वीडियो को ठोक दो एक लाइक। और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल के ऊपर वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फटाफट ठोक दो लाइक। अब देखो समय कम है और अपनी नेक्स्ट क्लास का हो रहा है टाइम, नेक्स्ट क्लास का हो रहा अपना टाइम। तो इससे आगे की क्लास है जो मक्का की जो क्लास है वो आपको ऐप के ऊपर, आपको ऐप के माध्यम से ही मिल पाएगी। तो चलिए दोस्तों या पंद्रह मिनट के अंदर अपन क्लास को खत्म कर देते हैं। चलिए अपन फटाफट पढ़ते हैं, अब फालतू के कोई कमेंट्स मत करना। अगर मक्का के जलवायु की बात करें, जलवायु तो देखो मक्का की जो जलवायु होती है आपको पता है कब बोते हैं इसको, मक्का की फसल होती है वो होती है खरीफ के अंदर। तो इसके लिए जो गर्म और आर्द्र जलवायु, गर्म व आर्द्र, गर्म व आर्द्र जलवायु का क्या माना जाता है, मक्का पौधा माना जाता है। अगर बात करें इसके अंकुरण का तापमान, तो आपको पता है खरीफ के अंदर कितने तापमान होना चाहिए, लगभग तापमान पूछ ले आपको, तापमान तो लगभग 20 से 21 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान क्या माना जाता है इसके अंकुरण के लिए, अंकुरण के लिए क्या माना जाता है, अच्छा तापमान माना जाता है। अगर आपसे पूछ ले मर्दा, कौन सी मर्दा में मक्का की खेती सबसे अच्छी होती है, तो जहां पर लोम, जो लोम मर्दा होती है वो मतलब दोमट मर्दा, दोमट मर्दा क्या मानी जाती है इसकी खेती के लिए, क्या मानी जाती है, अच्छी मानी जाती है, उपयुक्त मर्दा मानी जाती है। मतलब अपन कह सकते हैं इसका जो पीएच मान होता है वो लगभग साढ़े पांच से साढ़े सात, या अपन बात कर सकते हैं छह से सात पीएच मान वाली भूमियों का औसत जो तापमान माना जाता है वो इसकी मर्दा के लिए अच्छा माना जाता है। अब मैं बात करूंगा वेराइटियां, अच्छी अच्छी किस्में। अगर किस्मों की बात करूं, किस्में किस्में देखो इसकी जो मक्का की जो किस्में होती है, आपको एक तो स्थानीय किस्में होती है, अपन जो देसी किस्में बोलते हैं उसमें आ गई मालनी बोल गई, सती वेराइटी है, बासी है, नागरी है, तो ये आपको नहीं पूछी जाएगी क्योंकि वैज्ञानिक दृष्टि से जो वेराइटियां ऑथेंटिक मानी जाती है वही मानी जाती है। तो संकर किस्मों की बात कर लूं पहले, संकर किस्में जो कि जेट एग्जाम में पूछी हुई है, संकर किस्में, और संकर किस्मों में सबसे इंपॉर्टेंट वेराइटी मानी जाती है गंगा सफेद। कौन सी है? गंगा सफेद, गंगा सफेद। ये आपको बताया था मैंने भारत के अंदर कौन सी तकनीकी अपनाई जाती है, दी दी संकरण तकनीकी, और ये कौन सी है, दी संकरण तकनीकी अच्छी वैरायटी है, डबल टॉप क्रॉस वाली वैरायटी है ये, कौन सी, गंगा सफेद, तो संकर वैरायटी है। इसके अलावा बात कर ले गंगा सफेद भी है, डेक्कन भी है। संकुल किस्मों की बात कर ले तो संकुल किस्मों में देखो मैंने वैसे तो बता चुका, संकुल किस्में याद रखना, संकुल तीन चार वेराइटियां रह गई थी संकुल किस्में, वो आपको आई नहीं थी। तो संकुल किस्मों में पहली वेराइटी है माही कंचन, खूब बार पूछा हुआ है, ध्यान रखना, माही कंचन, माही कंचन, माही ध्वल, माही कंचन, माही ध्वल, ये बहुत अच्छी वेराइटी है। नवजोत, नवजोत कृषि पर्यवेक्षक पेपर आउट के समय आई थी किरण, किरण वेराइटी किसकी है, किरण है मक्का की। एक और पूछा जाता है आपको किसान, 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 एक पूछी जाती है सोना, किसान सोना, ये भी कैसी है, संकुल किस्में। तो एक बार ले लो आप इसको, माही कंचन बेटा सही बिल्कुल, तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। उसके बाद में मैं पढ़ूंगा, अपन बात करेंगे इसकी बीज दर।
तो ये हो गई अपनी वेराइटियां मक्का की, अच्छी अच्छी वेराइटियां। अगर बात करें अपन बीज दर की, बीज दर देखो अगर आपसे एक क्वेश्चन और आ सकती है जो मक्का की होती है सफेद दानों वाली किस्म, सफेद सफेद दाना वाली किस्म अगर आपसे पूछ ले तो एक दो वेराइटियां श्वेता, श्वेता का नाम से आपको पता लग जाए सफेद दाना। एक होती है माही कंचन, जो अभी बताई थी मैंने, श्वेता और माही कंचन, माही कंचन, ये दोनों वेराइटियां क्या है, सफेद दाने वाली है। अगर बात कर ले एक चारे वाली, हरे चारे, चारे के रूप में भी अपन मक्का को बोते हैं, तो हरे चारे वाली है अफ्रीकन टोल, चारे वाली, हरे चारे वाली। तो एक ही वेराइटी याद रखना अफ्रीकन टोल, ये पूछी जा सकती है आपको एग्जाम के अंदर। अगर बात कर ले विजय मोती भी है, विजयी, विजयी एक है मोती, तो ये भी क्या है, हरे चारे वाली किस्म है। अगर बीज दर आपसे पूछे, ये सोना मोना नाम मुझे पसंद नहीं, याद करने पड़ेंगे ये बेवफा, बिल्कुल बिल्कुल बेटा ये याद ही मत रखो आप, दिमाग में मत रखो। अगर बात करें बीज दर, मक्का की बीज दर कितनी होती है, अब देखो यहां भी डिफरेंट पूछेगा आपको एग्जाम में, अलग अलग देगा। संकर मक्काई कितनी है, संकुल मक्काई कितनी है, तो अपन बात कर लेते हैं संकर मक्का। संकर मक्का यहां पर आ सकता है संकुल मक्का, आपको पूछा जा सकता है चारे वाली मक्का, चारे वाली फसल के लिए, चारे वाली फसल के लिए। ये देखो तीन चार प्रकार से, रबी में कितनी बोते हैं, खरीफ में कितनी बोते हैं, देखो अलग अलग पूछे जाएंगे आपको। तो यहां पर आपसे पूछे संकर मक्का की अगर आपसे पूछे तो लगभग 20 से 25 केजी। यहां पर संकुल मक्का आपसे पूछे तो कम बोते हैं 18 से 20 केजी ये बोलते हैं। अगर चारे वाली, अब आपको पता है चारा तो जाडा जाडा बोलते हैं, बहुत मतलब जाडा जाडा जानते हो आप, तो 35 से लेंगे अपन, 35 से 40 केजी क्या लेंगे, बीज दर लेंगे। अगर रबी का आपसे पूछ ले तो रबी में लगभग 35 केजी, रबी मक्का में से ज्यादा बोई जाती है, ध्यान रखना। खरीफ में तो अपन मक्का जनरली बोलते हैं, रबी का आपसे पूछ ले रबी मक्का में, रबी में तो 35 केजी, 35 केजी प्रति हेक्टेयर औसत, क्योंकि रबी में क्या सभी बीजों का अंकुरण नहीं हो पाता है। बिल्कुल बिल्कुल आपका सभी का राइट आंसर है। स्पेसिंग दूरी पूछ ले आपको, इस पौधों से पौधों की दूरी पूछ ले तो खरीफ के अंदर की बात करें तो साठ इंटू साठ इंटू पच्चीस क्या होती है स्पेसिंग दूरी, तो साठ इंटू पच्चीस। अगर अपन रबी की बात कर ले तो ये जो दूरी होती है ये थोड़ी सी कम कर देते हैं, लगभग अट्ठारह बीस के लगभग कर देते हैं, साठ इंटू बीस के लगभग। तो ये आप एक बार इसको भी उतार, फटाफट उतार लीजिए, सर वेट कर रहे हैं।
पसीने आ गए, आज दो घंटे की क्लास हो गई आपकी। अब अगर आगे बात करें तो देखो इसकी सिंचाई की क्रांतिक अवस्थाएं कौन कौन सी है। क्रांतिक अवस्थाओं की बात कर लेता हूं मैं, पांच मिनट की क्लास हो रहा है। इसकी सिंचाई की क्रांतिक अवस्थाएं मानी जाती है दो। एक तो जो इसके जो नरमांजर निकलते हैं, एक तो नरमांजर निकलते समय, एक मादा मादा मांजर निकलते समय। तो नर कब आएंगे, मैंने बताया था आपको, बुआई के लगभग 45 से 50 दिन बाद में। अगर मादा की बात करें तो ये निकलेंगे उसके लगभग 7 से 10 दिन बाद में आएंगे। तो कह सकते हैं अपन लगभग 55 से 60 भी बोल सकते हैं आप। मैंने 50 से 55 लिखाया था, वो भी आपका राइट आंसर है। 55 से 60 औसत माना जाता है लगभग 7 से 10 दिन बाद में। तो ये होती है इसकी क्रांतिक अवस्थाएं। अगर बात करें इसके अंदर खरपतवार, तो देखो खरपतवारों के अंदर बात कर लो, खरपतवार, खरपतवार में ध्यान रखना, अगर चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार है, चौड़ी पत्ती वाले, चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार है, और एक है सकड़ी पत्ती वाले, सकड़ी पत्ती वाले, तो इन दोनों में अलग अलग प्रयोग करेंगे। चौड़ी पत्ती वाले हैं तो आपको पता है एट्राजीन करेंगे, चौड़ी पत्ती वाले हैं तो एट्राजीन, एट्राजीन, और एट्राजीन का प्रयोग करेंगे जीरो पॉइंट पांच प्रतिशत, जीरो पॉइंट पांच प्रतिशत क्या करेंगे एट्रा, सॉरी जीरो पॉइंट पांच के जी, के जी प्रति हेक्टेयर, आधा लीटर लेंगे, 500 एम एल लेंगे। अगर बात करें सकड़ी पत्ती वाले खरपतवार अगर जो भी मक्का की फसल में लगते हैं तो एलाक्लोर, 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 और यहां पर एग्जाम में एलाक्लोर नाम नहीं आएगा, इसका नाम आएगा लासो। क्या आएगा? लासो, लासो नाम आएगा। तो एलाक्लोर का प्रयोग करेंगे, लगभग एलाक्लोर लेते हैं 2 केजी प्रति हेक्टेयर के दर से। अब देखो ये हो गया इसकी खरपतवार। उत्पादन की बात कर लूं, उत्पादन तो इसका उत्पादन ध्यान रखना, अगर बात करें इसकी पैदा कितनी होती है तो खरीफ के अंदर और रबी के अंदर अलग अलग होती है। खरीफ में ध्यान रखना क्या होगी पैदा, खरीफ में पैदा होगी लगभग 40 केजी, 40 क्विंटल उत्पादन खरीफ और रबी। देखो खरीफ के अंदर मक्का की बात करें तो लगभग 40 क्विंटल क्या होती है खरीफ के अंदर, 40 क्विंटल प्रति हेक्टेयर। अगर रबी की बात करें तो लगभग 50 से 45 से ही कर सकते हो, 45 से लेकर 50 क्विंटल प्रति हेक्टेयर। तो ये क्या मानी जाती है, इसकी उपज मानी जाती है। बहुत ही अच्छा। पीली मक्का की किस्म, बेटा पीली मक्का की अगर आप किस्म की बात कर रहे हो ना तो पीली मक्का आपको पता होना चाहिए। चारे वाली पूछेंगे, सब्जी वाली पूछ सकते हैं, सफेद दाने वाली पूछ सकते हैं आपको।
फटाफट ले लो। इसके अंदर अगर रोगों की बात करें, देखो काई की विकार, देखो तीन आपको बता रहा हूं, तीनों में से एक सबसे इंपॉर्टेंट अगर माना जाता, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता, खूब बार जेट में क्वेश्चन आया हुआ, मक्का का सफेद कलिका रोग या व्हाइट बर्ड रोग, मक्का का सफेद कलिका, मक्का का सफेद कलिका रोग, इसको बोलते हैं व्हाइट बर्ड, वर्ड। देखो व्हाइट बर्ड, देखो ये क्या होता है, ऊपर से जो है ना, ऊपर से जो इसकी कलिका हो जाती है वो पूरी सफेद हो जाती है। और ये क्वेश्चन जेट में कम से कम पांच सात बार आया। बिल्कुल सभी के आंसर देखो, कुछ के आंसर आ रहे हैं जिंक की कमी से, जिंक की कमी से, बिल्कुल बिल्कुल सभी का आंसर राइट है। ये जो रोग होता है ये जो होता है जिंक की कमी से, जिंक की कमी से, कमी से, ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। व्हाइट बर्ड जिंक या जस्ते की कमी से, एक तो ये, और धान में खीरा रोग, दोनों में से हर बार जेट में एक बार क्वेश्चन आता ही है। एक होता है वी शेप्ड, तो पहला ये हो गया। दूसरा अगर पोषक तत्व की बात करें तो मक्का के अंदर होता है वी शेप्ड या वी आकार की हरी मिहिनता, इसकी जो पत्तियां होती है, उसकी जो पत्तियां होती है मक्का की, उनके ऊपर वी आकार की क्या हो जाती है, वी आकार के वो हो जाते हैं धब्बे सी, वो किसके, क्लोरोसिस की, क्लोरोसिस की, और वो होती है नाइट्रोजन की कमी से। तो वी आकार, तो ये आप याद रखना, जो मक्का होती है उसके अंदर वी शेप्ड की पत्तियां या हरी मीनता किस पोषक तत्व की कमी से होती है, तो होती है नाइट्रोजन की कमी से। अब एक जो मक्का का जो पौधा होता है, आपने नाम सुना होगा, मक्का का पौधा हो जाता है वो गिर जाता है, लोगिंग, लोगिंग का नाम सुना होगा, मक्का का गिरना। अब लोगिंग क्यों करेगा मक्का का पौधा, क्यों गिर जाएगा? देखो तो ये चीज ध्यान रखना, मक्का गिरना, इसमें क्या होता है, जो लोगिंग होता है ना पौधा, वो इसलिए होता है, एक तो कि, पोटास की कमी, पोटास की कमी और नाइट्रोजन की अधिकता। अगर अपन उसके अंदर उर्वरक के अंदर पोटास की तो क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी, और नाइट्रोजन की मात्रा अगर बढ़ोतरी हो गई तो क्या होगा, ये पौधा गिर जाएगा। तो इसमें आता है पोटास की कमी, की कमी और नाइट्रोजन की अधिकता के कारण क्या होता है, लॉगिंग की समस्या आ जाती है। तो ये थी अपने प्यारे साथियों आज की makka, makkakikheti। कल अपन बात करेंगे चने की खेती। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Love you all, thanks for watching video.